हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आज अपनी Percentage की फोर्थ क्लास है। कल की क्लास में अपन ने प्राइस इनटू कंजप्शन बराबर एक्सपेंडिचर वाले क्वेश्चन करे थे। अब उससे आगे की बात करते हैं। देखो क्वेश्चन है, if the income tax is increased by 19%, net income is reduced by 1%, rate of income tax बताना है अपन को। तो देखो यहाँ पर नए नए शब्द आ रहे हैं, इनकम टैक्स, नेट इनकम। तो होता क्या फंडा, आपको सैलरी मिलती है वो होती है आपकी इनकम। आप बोले हाँ सर बिल्कुल सही है। अब इनकम में से अगर आपको टैक्स देना पड़ रहा है तो टैक्स माइनस करोगे, टैक्स माइनस करने के बाद जो आपकी इनकम बचेगी वो क्या हो जाएगी, नेट इनकम, शुद्ध आय। ठीक है, अब बोलोगे सर बिल्कुल ठीक है। अब मान लो कि आपकी इनकम कितनी है, बारह हज़ार रुपये, बारह हज़ार रुपये इनकम है, आपको टैक्स देना पड़ रहा है एक हज़ार रुपये। अगर एक हज़ार रुपये आपको टैक्स देना पड़ रहा है तो आपकी नेट इनकम कितनी बची, बारह हज़ार माइनस एक हज़ार, ग्यारह हज़ार रुपये। ठीक है, अब बोलो सर बिल्कुल ठीक है। अब मान लो कि गवर्नमेंट ने बोला कि टैक्स बढ़ाना है मुझे कितना, हंड्रेड परसेंट ही बढ़ाना है, जैसे हंड्रेड परसेंट बढ़ाने की बोल दिया उसने टैक्स, तो एक हज़ार का हंड्रेड परसेंट कितना हो जाएगा, दो हज़ार रुपये। तो अब आपकी इनकम कितनी, इनकम तो फिक्स है, इनकम थोड़ी चेंज हो रही है, इनकम है बारह हज़ार, जिसमें से दो हज़ार रुपये क्या देना पड़ रहा है वो आपको टैक्स। अगर दो हज़ार रुपये टैक्स देना पड़ रहा है तो अब इनकम कितनी, अब नेट इनकम कितनी बचेगी, दस हज़ार रुपये। ये कहानी समझ में आई। पहले आपकी इनकम थी बारह हज़ार रुपये, एक हज़ार रुपये का टैक्स देना पड़ रहा था, ग्यारह हज़ार रुपये नेट इनकम बची। अब क्या हुआ, इनकम बारह हज़ार रुपये, लेकिन गवर्नमेंट ने कहा टैक्स की दर हंड्रेड परसेंट बढ़ा दी, तो अब टैक्स कितना हो गया, दो हज़ार रुपये। नेट इनकम कितनी बची, आप बोलो सर नेट इनकम दस हज़ार रुपये बची। नेट इनकम कितने परसेंट बढ़ गई, नेट इनकम अगर रेशो लें अपन ग्यारह से दस हो गई, कितनी कम हो गई, एक कम हो गई, कितने पे, ग्यारह पे। एक बटे ग्यारह का मतलब क्या है, nine point zero nine percent कम हो गई। ठीक है, अब बोलो सर बिल्कुल ठीक है। अच्छा इस दस हज़ार को अपन ऐसे लिख सकते हैं ग्यारह हज़ार माइनस एक हज़ार, कोई दिक्कत किसी को, कोई दिक्कत नहीं है। और इस दो हज़ार को एक हज़ार प्लस एक हज़ार लिख सकता हूँ, लिख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अगर अपन ध्यान से देखें, क्या ध्यान से देखें कि नेट इनकम एक हज़ार रुपये कम हुई है और टैक्स एक हज़ार रुपये बढ़ा है, मतलब जितनी नेट इनकम कम हुई है उतना ही टैक्स बढ़ा है। क्या हुआ है, जितनी नेट इनकम कम हुई है उतना ही टैक्स बढ़ा है। या फिर ये बोले कि जितना टैक्स कम हुआ है उतनी ही नेट इनकम बढ़ी है, या फिर ये बोलें कि जितना टैक्स कम हुआ है उतनी ही इनकम बढ़ी है। ठीक है, अब बोलो सब बिल्कुल ठीक है। क्वांटिटी में कितनी बढ़ी है, एक हज़ार, और यहाँ भी एक हज़ार, अच्छा ये एक हज़ार को अगर अपन Percentage में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे? जो पुराना टैक्स था उसका हंड्रेड परसेंट क्या है? एक हज़ार। कितनी बड़ी है? हंड्रेड परसेंट बड़ी है, मतलब पुराना टैक्स का हंड्रेड परसेंट बराबर हुआ किसकी? ये एक हज़ार कैसे आएगा? आप बोलो sir net income nine point zero nine percent कम हुई है, तो नेट इनकम का नाइन पॉइंट ज़ीरो नाइन परसेंट क्या होगा? टैक्स के हंड्रेड परसेंट के बराबर होगा। ये हो गया अपना कॉन्सेप्ट। आया कैसे, सब समझ में आ गया? आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है। नेट इनकम कितनी कम हुई है? नाइन पॉइंट ज़ीरो नाइन, और क्वांटिटी में कितनी कम हुई है? एक हज़ार। क्वांटिटी दोनों के सेम है, तो ये Percentage को अपन ने बना लिया क्वांटिटी। नेट इनकम में अगर Percentage से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आ जाएगा? एक हज़ार। नेट इनकम का नाइन पॉइंट ज़ीरो नाइन परसेंट क्या है? एक हज़ार है, और टैक्स का हंड्रेड परसेंट क्या है? एक हज़ार है। अगर ये कौन सा कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो इस क्वेश्चन को करो। क्या बोल रहा है? इनकम टैक्स उन्नीस परसेंट बढ़ी है और नेट इनकम एक परसेंट कम हुई है, मतलब नेट इनकम का एक परसेंट टैक्स के उन्नीस परसेंट के बराबर है। नेट इनकम का एक परसेंट टैक्स के उन्नीस परसेंट के बराबर है। अपन से पूछा rate of income tax. Rate of income tax क्या होता है? देखो कोई भी सरकार टैक्स लेती कैसे? आप बोलो सर देखो हमारी इनकम होती है, उस पर बोल देती है सरकार कि अठारह परसेंट आपको जीएसटी देना पड़ेगा, तो ये हो जाता है टैक्स। ये अठारह परसेंट क्या है? यही तो रेट ऑफ इनकम टैक्स है, यही तो क्या है? रेट ऑफ इनकम टैक्स है। तो अगर अपन से पूछा जाए क्या कि रेट ऑफ इनकम टैक्स बताओ तो क्या आ जाएगा? टैक्स अपॉन इनकम। ठीक है, आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है। रेट ऑफ इनकम टैक्स क्या हो जाएगा? Tax upon income. अब देखो नेट इनकम कितनी है, यहाँ से अगर आप इसको सॉल्व करें Percentage से Percentage कट जाएगा, नेट इनकम अपॉन टैक्स बराबर क्या हो जाएगा? उन्नीस बटे एक। इस टैक्स को इधर ले आए, इस बटे को इधर ले आए, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अभी मैंने बताया था, क्या बताया था? नेट इनकम, मैंने क्या बताया था? नेट इनकम होती क्या है? नेट इनकम होती क्या है? इनकम माइनस टैक्स, ठीक है। तो अगर इस टैक्स को इधर ले आए तो इनकम क्या हो जाएगी? इनकम हो जाएगी नेट इनकम प्लस टैक्स।
ठीक है, अब बोलोगे सर बिल्कुल ठीक है। तो इसकी टोटल इनकम कितनी हो गई, उन्नीस प्लस एक बीस, ये अपन को निकालना है। इनकम कितनी हो गई बीस, और टैक्स कितना देना पड़ रहा है, आप बोलोगे सर टैक्स एक रुपये देना पड़ रहा है। तो रेट ऑफ इनकम टैक्स क्या आ गया, एक बटे बीस, एक बटे बीस का मतलब पाँच परसेंट। ठीक है, मतलब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का ये इतना तरीका है। और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का एक और शॉर्ट तरीका है। क्या शॉर्ट तरीका है वो भी समझ लेते हैं। शॉर्ट तरीका ये, आप देखो आपकी इनकम कितनी कम हुई है, एक परसेंट, तो एक आ जाएगा ऊपर, नीचे क्या आ जाएगा, कितने परसेंट कम हुई है, एक प्लस उन्नीस परसेंट, जितने आयकर में वृद्धि हुई उन्नीस परसेंट, तो ये हो जाएगा क्या वन अपॉइंट ट्वेंटी, जो कि होता है पाँच परसेंट। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। एक और इसी टाइप का क्वेश्चन क्या बोल रहा है, income tax increase by बाईस परसेंट, मतलब इनकम टैक्स का बाईस परसेंट बराबर होगा किसकी, नेट इनकम रिड्यूस्ड, टैक्स का बाईस परसेंट नेट इनकम के तीन परसेंट के बराबर होगा। तो यहाँ से टैक्स अपॉन नेट इनकम का रेशियो क्या आ जाएगा, तीन बटे बाईस। ठीक है, तो total rate of income tax क्या आ जाएगा, रेट ऑफ इनकम टैक्स। ठीक है, टोटल इनकम, टोटल इनकम कितनी हो जाएगी, बाईस प्लस तीन पच्चीस, टैक्स कितना लग रहा है तीन, तीन बटे पच्चीस का मतलब बारह परसेंट, एक बटे पच्चीस चार परसेंट, तीन बटे पच्चीस बारह परसेंट। शॉर्ट तरीका क्या बताया था मैंने, शुद्ध आय कम कितनी हुई है तीन, बटे में क्या आएगा, बटे में कम जितनी हुई है तीन प्लस बाईस, तो ये हो जाएगा तीन बटे पच्चीस, जो क्या होता है बारह परसेंट। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ छियालीस। Fresh fruit contains sixty eight percent of water and dry fruit contains बीस percent of water. How much dry dry fruit can be obtained from the सौ के जी ऑफ फ्रेश फ्रूट। देखो फ्रेश फ्रूट और ड्राई फ्रूट में अंतर क्या होता है। फ्रेश फ्रूट जैसे अंगूर अपन लेके आए ऐसा रहता है, और ड्राई फ्रूट क्या हो जाता है फिर ऐसा चिपक जाता है। तो इसमें इसमें अंतर क्या हो जाता है, पानी उड़ जाता है, पानी क्या हो जाता है, उड़ जाता है। आप बोलो हाँ सर बिल्कुल ठीक है। और ये दिख भी रहा है अपन को, पहले अड़सठ परसेंट पानी था, अब बीस परसेंट पानी बचा, मतलब पानी क्या हुआ, उड़ गया। अच्छा, उसमें जो छिलका रहता है, जो गूदा रहता है, जो पल्प रहता है, वो चेंज होता है क्या? आप बोलो सर धूप में रखने से ये थोड़ी सूख जाएगा, पानी थोड़ी ये जोड़ जाएगा, ये तो फिक्स रहेगा। मतलब पहले जो पल्प था और बाद में जो पल्प था दोनों सेम रहेगा। ठीक है, बोलो सर बिल्कुल ठीक है। और पल्प निकालते कैसे, पल्प निकालते कैसे? आप बोलोगे सर देखो जैसे सौ के जी फ्रूट है तो ये यहाँ आएगा क्या, क्वांटिटी, और इसमें क्या आ जाएगा, कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन ऑफ पल्प। अरे किसी भी चीज़ का कंसंट्रेशन का फॉर्मूला क्या होता है, कंसंट्रेशन का फॉर्मूला होता है, जैसे अपन को पल्प का कंसंट्रेशन ही निकालना है तो क्या हो जाएगा, पल्प अपॉन क्वांटिटी, ये हो जाता है कंसंट्रेशन का फॉर्मूला। उसी का एक और भाई लिख दिया मैंने ये कि पल्प अगर अपन को निकालना है तो कैसे निकालें, quantity into concentration of pulp. जैसे एक एग्जांपल समझो, जैसे मान लो आप 50 किलो क्या लेके आए, अंगूर, ठीक है, 50 किलो अंगूर लेके आए और उसने बता दिया आपको कि इसमें 60% तो पानी है, 60% क्या है, वाटर है, और 40% क्या आ जाएगा, पल्प आ जाएगा, ठीक है। अगर 60% पानी है तो 40% पल्प होगा। आप बोलो सर ठीक है, आपने इनको धूप में रख दिया, धूप में रख दिया तो पता चला कि पानी उड़ गया, पानी उड़ गया और सिर्फ पानी बचा 20%, पल्प कितना हो गया, 80%, ठीक है। आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है। अब ये जो पल्प पहले था और बाद में था, Percentage में भले ही चेंज हो गया लेकिन क्वांटिटी थोड़ी चेंज हुई होगी। तो ये अपन क्या निकाल रहे हैं, पल्प की क्वांटिटी, क्वांटिटी ऑफ पल्प। ये क्या है, quantity of fruit, fruit quantity और कंसंट्रेशन ऑफ पल्प। इसी को करते हैं अपन। देखो 50 के जी आए थे, पहले कंसंट्रेशन ऑफ पल्प क्या था, 40%, ठीक है। आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है। 50 किलो पल्प फिक्स है, आप बोलो सर बिल्कुल फिक्स है। पहले वजन था फ्रूट का कितना, 50 किलो, अब क्या हुआ, 40% बढ़ गई क्या, 40% से बढ़ के पल्प की कंसंट्रेशन कितनी हो गई, 80%। किस रेशो में चेंज हुई, आप बोलो सर 1 से 2 हो गई। तो फ्रूट की क्वांटिटी क्या हो जाएगी, फ्रूट की क्वांटिटी 2 से 1 हो जाएगी। ये तो अपन ने पढ़ रखा है, कैसे पढ़ रखा है, प्राइस इंटू कंजप्शन बराबर एक्सपेंडिचर। अगर एक्सपेंडिचर कांस्टेंट है तो प्राइस जिस रेशो में चेंज होगा उसके उल्टे रेशो में कंसंट्रेशन चेंज होगी। कंसंट्रेशन नहीं, क्या था, कंजप्शन चेंज होगा। इस टाइप के तो कल मैंने 50 क्वेश्चन कराए थे, उसी का रूप है ये। आप बोलो हाँ सर बिल्कुल ठीक है। 2 की वैल्यू 50 है तो 1 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 25। मतलब अब फ्रूट कितने बचे होंगे, सिर्फ 25 किलो ही बचे होंगे। 25 केजी क्या हो गया होगा, वजन कम हो गया होगा। अगर पानी उड़ेगा तो क्या होगा, वजन कम होगा, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। ऐसे ही इसको करते हैं। देखो क्या बोल रहा है कि 68% पानी है, पल्प क्या होगा, सेम होगा, जो पल्प पहले था वही बाद में होगा। आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है, पल्प पहले था बाद में होगा, ठीक है। फ्रूट कितने हैं, फ्रूट कितने हैं आप बोलो सर पहले सौ के जी है और बाद में पता नहीं अपन को, बाद के निकालने हैं, लेकिन कंसंट्रेशन पता है अपन को। अगर कंसंट्रेशन ऑफ पल्प ये पता है अपन को, क्या पता है आप बोलो सर कंसंट्रेशन ऑफ पल्प नहीं पता, पानी की पता है। अगर पानी अड़सठ परसेंट है तो बचा हुआ क्या होगा, बचा हुआ पल्प होगा। अड़सठ परसेंट पानी है तो बचा हुआ कितना, बत्तीस परसेंट क्या आ गया, पल्प। ठीक है, यहाँ देखो पानी अगर बीस परसेंट है तो अब कितना हो गया, अस्सी परसेंट पल्प होगा। ठीक है, आठ से कट जाएगा दस, आठ चौको बत्तीस, मतलब कंसंट्रेशन किस रेशो में चेंज हो गया, चार से दस। तो फ्रूट किस रेशो में चेंज हो गई, दस से चार, दस का मतलब सौ के जी दिया है तो चार का मतलब कितना हो जाएगा, चालीस के जी। ये अपना करेक्ट आंसर आ गया। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, इसको अपन एक तरीके से और कर सकते हैं। तरीका क्या है, देखो पल्प का कंसंट्रेशन इनिशियली और फाइनली दोनों जगह सेम था। ठीक है, पल्प का कंसंट्रेशन इनिशियली और फाइनली दोनों जगह सेम था। आप बोलोगे हाँ सर ठीक है, मतलब कंसंट्रेशन नहीं, पल्प सेम था, कंसंट्रेशन तो अलग अलग था। तो पल्प का कंसंट्रेशन अपन निकालेंगे कैसे, आप बोलोगे सर फ्रूट इनटू कंसंट्रेशन, ये क्या आ गई पल्प की, इनिशियली और फाइनली दोनों जगह सेम था, पल्प तो फिक्स था। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। फ्रूट इनिशियली कितने हैं, सौ के जी, कंसंट्रेशन क्या है आप बोलोगे सर बत्तीस परसेंट, बाद में कितने हुआ है अपन को नहीं पता, अपन ने मान लिया एक्स के जी है, कंसंट्रेशन कितना हो गया अस्सी परसेंट, जीरो से जीरो कट गई, आठ से ये कट जाएगा चार बार में, Percentage से Percentage कट जाएगा, ये आ जाएगा एक्स बराबर चालीस के जी। ऐसे भी कर सकते हैं, मतलब उसी को लिखने का दूसरा तरीका ये हो जाएगा। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीस। Solution contain sixteen point five percent of salt from which eighteen litre water evaporate. Now concentration of salt solution become this, find initial quantity. देखो यहाँ पे क्या रहेगा, सॉल्ट फिक्स रहेगा। ठीक है, जो सॉल्ट पहले था वही सॉल्ट बाद में होगा, सॉल्ट तो उड़ेगा नहीं, उड़ा क्या है सिर्फ पानी। ठीक है, सॉल्ट निकालेंगे कैसे, quantity into concentration of salt, into concentration of salt. ठीक है, कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्ट इनिशियली क्या था 16.5 परसेंट, बाद में कितना हो गया आप बोलोगे सर बाद में हो गया 20.9, किस रेशो में चेंज हुआ, रेशो ले लेते हैं, Percentage से Percentage कट जाएगा, ये कितने से कटेगा, देखो ग्यारह से कट रहा है, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह पंजे पचपन, ये भी ग्यारह से कट जाएगा, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह नंबर निन्यानवे, मतलब पंद्रह से क्या हो गया, उन्नीस हो गया। अगर ये पंद्रह से उन्नीस हुआ है तो ये क्या हुआ होगा, उन्नीस से पंद्रह, इसके उल्टे रेशो में, ठीक है, इसके उल्टे रेशो में चेंज हुआ होगा। कितना कम हुआ है आप बोलो सर चार यूनिट कम हुआ है, और अपन को क्वेश्चन में दे रखा है एटीन लीटर ऑफ वाटर, मतलब चार यूनिट की वैल्यू क्या है, एटीन लीटर, चार की वैल्यू एटीन लीटर है, कितने गुना, आप बोलो सर चार की वैल्यू एटीन लीटर है, नौ बटे दो गुना, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। विलयन की प्रारंभिक मात्रा बतानी है, उन्नीस की वैल्यू बतानी, क्या हो जाएगी, उन्नीस इंटू नाइन पॉइंट टू, पॉइंट में आंसर आएगा, एक ही ऑप्शन आंसर दे रखा है, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तालीस। There is छब्बीस पॉइंट चार percent sugar in the अट्ठाईस लीटर ऑफ द सॉल्यूशन, ठीक है, आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है। After boiling six litre water evaporate, percentage left sugar in the solution. देखो इसमें अपन को टोटल क्वांटिटी दी है तो अपन इसको फर्स्ट मेथड उससे भी कर सकते हैं। क्या टोटल क्वांटिटी अट्ठाईस लीटर है, इसमें क्या है छब्बीस पॉइंट चार परसेंट क्या है शुगर है, ठीक है, ये इनिशियल क्वांटिटी ऑफ शुगर आ गई, बाद में भी शुगर सेम रही होगी, आप बोलोगे हाँ सर बाद में भी शुगर सेम रही होगी। आफ्टर बॉइलिंग सिक्स लीटर वाटर उड़ गया, अगर छः लीटर पानी उड़ गया तो बचा कितना सॉल्यूशन, आप बोलोगे सर अट्ठाईस लीटर टोटल सॉल्यूशन था जिसमें से छः लीटर उड़ गया तो बचा कितना सॉल्यूशन, बाईस लीटर। कंसंट्रेशन निकालनी है, यहाँ से कंसंट्रेशन आ जाएगी, ठीक है, बाईस से काटो इसको, बाईस दूनी चवालीस, बाईस से कम बाईस, बाईस दूनी चवालीस, one point two, one point two का इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे कितना आएगा दो सौ अस्सी और छप्पन, दो सौ अस्सी और छप्पन, छः यूनिट डिजिट आना चाहिए, एक ही ऑप्शन आ जाएगा तैंतीस पॉइंट छः परसेंट। क्या आ गया शुगर का कंसंट्रेशन, ठीक है। इसको अभी जो मेथड बताई उससे भी कर सकते हैं, कैसे कि देखो शुगर तो फिक्स रहेगी, शुगर चेंज होगी नहीं, ठीक है। अपन को पता है, क्या पता है कि सॉल्यूशन इनटू कंसंट्रेशन अगर कर दें तो शुगर की क्वांटिटी आ जाएगी, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। कंसंट्रेशन अपन को पता है पहले कितना था छब्बीस पॉइंट चार, बाद का नहीं पता, लेकिन सॉल्यूशन का चेंज पता है अपन को, अट्ठाईस लीटर था पहले, अब कितना हो गया छः कम हो गया तो बाईस लीटर बचा। पहले अट्ठाईस लीटर था, चेंज हो गया कितना बचा बाईस लीटर। अट्ठाईस से इसको काट लेते हैं, कितने से कटेगा, दो से ही कटेगा, चौदह और ग्यारह। तो कंसंट्रेशन किस रेशो में चेंज होगा, इसके रिवर्स रेशो में ग्यारह से चौदह हो जाएगा, ग्यारह की वैल्यू दे रखी है अपन को कितनी, छब्बीस पॉइंट चार। देखो कितने टाइम, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह चौको चवालीस, दो पॉइंट चार टाइम। तो चौदह की वैल्यू क्या आ जाएगी, two point four times. Two point four time कितनी हो जाएगी, चौदह दूनी अट्ठाईस, दो सौ अस्सी और चौदह चौको छप्पन, छप्पन वही तीन थर्टी थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट। ठीक है, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखो क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास। In a city चालीस percent of the men are married and twenty five percent of the women are married, considering that nobody married more than once. ये लाइन सबसे इंपॉर्टेंट है और इसी से अपना क्वेश्चन सॉल्व होगा। What percent of the population married, ये पूछा है अपन से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अपन ने मान लिया कि एम मैन है, मतलब एम मैन है, एफ फीमेल है, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। अपन से बोला है कि चालीस परसेंट ऑफ मैन, चालीस परसेंट का मतलब दो बटे पाँच, मतलब यदि पाँच मेल होते, पाँच मैन होते तो इनमें से दो की शादी हो गई होती, ठीक है। और पच्चीस percent of women are married मतलब एक बटे चार, यदि चार फीमेल हुई होती तो इनमें से कितने की शादी हो गई हो गई थी, एक की। चालीस परसेंट का मतलब दो बटे पाँच, मतलब पाँच मैन होते तो दो की शादी हो चुकी होती और चार फीमेल होती तो एक की शादी हो चुकी होती। ये बात ठीक है, आप बोलो सब बिल्कुल ठीक है। अब अपन से बोल रखा है कि considering that nobody married more than once, इस लाइन का मतलब है किसी ने एक से ज़्यादा शादी नहीं की, मतलब जितने पुरुषों की शादी हुई है उतनी महिलाओं की शादी हुई है, मतलब पुरुषों की, विवाहित पुरुषों और विवाहित महिलाओं की संख्या क्या होगी, बराबर होगी। मतलब मैरिड मैन और मैरिड वुमेन की संख्या क्या होगी, बराबर होगी। मैरिड मैन की संख्या कितनी आ रही, दो, मैरिड वुमेन की संख्या कितनी आ रही, इसको वुमेन कर लो, मैन और वुमेन एक आ रही, तो एक और दो को बराबर बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, आप बोलोगे सर दो से मल्टीप्लाई कर दो, दो से मल्टीप्लाई करोगे ये दो हो गई और ये आठ हो गई, Percentage अभी भी सेम है। तो यहाँ से अपन को पता चल गया, क्या पता चल गया कि अगर पाँच मैन है तो दो की शादी हुई है और आठ वुमेन है तो दो की शादी हुई है। अपन से पूछा क्या, what percentage population are married, कितनी परसेंट पॉपुलेशन मैरिड है। तो आप बोलो सर देखो टोटल पॉपुलेशन कितनी हो जाएगी, मैन प्लस वुमेन आठ और पाँच तेरह, और शादी कितने की हुई है, दो और दो चार की शादी हुई है, चार बटे तेरह। ठीक है, आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
एक बटे तेरह क्या होता है, सेवन पॉइंट सिक्स नाइन परसेंट, ठीक है। चार गुना कितना हो जाएगा, सात चौको अट्ठाईस, और इसको सेवन पॉइंट सेवन परसेंट मान लो, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हो जाएगा सात चौको अट्ठाईस, सात चौको अट्ठाईस और दो तीस, तीस पॉइंट आठ परसेंट, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ पचास। Of the adult population in a certain village, बयालीस percent of man and twenty four percent are of women are married. Assuming that no man marries more than one woman and vice versa, the percentage of the total population adult are unmarried. देखो वही सेम क्वेश्चन है, उसी टाइप का क्वेश्चन है। अपन ने मान लिया एम है और वुमेन है, बयालीस परसेंट का मतलब क्या हो जाएगा, बयालीस परसेंट का मतलब यदि सौ मैन है तो इसमें से बयालीस की शादी हुई है, ठीक है, हम बोलो सब बिल्कुल ठीक है। और वुमेन का क्या बोल रखा है, वुमेन का बोल रखा है चौबीस परसेंट का मतलब छः बटे पच्चीस। यदि पच्चीस वुमेन है तो जिसमें से छः की शादी हुई है, यदि पच्चीस वुमेन है तो छः की शादी हुई है। और ये भी बोल रखा है कि assuming no man marriage more than one, मतलब जितने मैन की साथ संख्या है उतनी वुमेन की होनी चाहिए। बराबर बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, सात से मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा छः सत्ते बयालीस और पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर। मतलब हो गया कि सौ वुमेन है तो बयालीस की, सौ मैन है तो बयालीस मैन की शादी हो चुकी है, और एक सौ पचहत्तर वुमेन है तो बयालीस वुमेन की शादी हो चुकी है, ठीक है। आप बोलोगे सर बिल्कुल ठीक है। अपन से क्या पूछा है, percentage of the total population of the adult, adult की टोटल पॉपुलेशन पूछिए, who are unmarried, unmarried की पूछिए। तो अनमैरिड की निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, आप बोलो सर देखो टोटल संख्या कितनी है, सौ बट सौ और एक सौ पचहत्तर कितना हो जाएगा, दो सौ पचहत्तर, ठीक है। मैरिड कितने हैं, बयालीस और बयालीस चौरासी, तो ये मैरिड की संख्या आ गई इंटू सौ परसेंट, पच्चीस से एक बार एक बार पच्चीस चौको सौ, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। इसको मल्टीप्लाई कर लो, चार आठ बत्तीस, चार चौको चौबीस, अरे इनसे सॉल्व करेंगे तो हो गई दिक्कत। अपन को क्या चाहिए, अनमैरिड की चाहिए ना, तो अनमैरिड के डायरेक्ट निकालते हैं। देखो टोटल कितने हैं, दो सौ पचहत्तर, मैरिड लोग कितने आ रहे थे, चौरासी, तो दो सौ पचहत्तर में से अगर चौरासी माइनस कर दें तो क्या आ जाएगा, अब बोलो सर दो सौ पचहत्तर में से अगर चौरासी माइनस कर दें तो अनमैरिड मैन आ जाएंगे, ठीक है। दो सौ पचहत्तर में से पचहत्तर माइनस करें कितने बचे, दो सौ, और दो सौ में से नौ और माइनस करें तो कितने बचे, one eighty, one ninety one, ठीक है, वन नाइन्टी वन।
अब इसका दो सौ पचहत्तर का पचास परसेंट कितना हो जाएगा आप बोलो सर इसका आधा, इसका आधा मतलब एक तीन और पंद्रह का आधा सैंतीस पॉइंट, एक सौ सैंतीस पॉइंट पाँच, ये क्या आ गया पचास परसेंट। ठीक है, दस परसेंट क्या होगा आप बोलो सर दस परसेंट सत्ताईस पॉइंट पाँच होगा। दोनों को जोड़ो कितना आ गया, पाँच और पाँच दस की जीरो, सात सात चौदह की चार, चौदह और एक पंद्रह, तीन दो पाँच और एक छः, एक, एक सौ पैंसठ। अपन को चाहिए एक सौ इक्यानवे, मतलब साठ से तो बहुत बड़ा आंसर आएगा, ये आंसर तो हो नहीं सकता। दस परसेंट और जोड़ के देखो क्या सत्तर पे बात बन रही, तो देखो सात पाँच बारह, छः दो आठ और एक नौ, ये अपन ने दस परसेंट और जोड़ दिया तो कितना हो गया सत्तर परसेंट। सत्तर परसेंट तो इससे ज़्यादा हो गया, मतलब सत्तर से बड़ा आंसर हो नहीं सकता, सत्तर से थोड़ा सा कम आंसर होगा। बी ऑप्शन अपना करेक्ट आंसर हो गया। अरे एक परसेंट कितना होगा टू पॉइंट सेवन फाइव, अगर इसमें से एक परसेंट भी अगर आप घटाएंगे तो एक सौ नब्बे से कम हो जाएगा, एक सौ नब्बे से कम आ जाएगा, लेकिन अपन को चाहिए एक सौ इक्यानवे, मतलब उनहत्तर परसेंट से ज़्यादा होगा और सत्तर परसेंट से कम होगा। उनहत्तर और सत्तर के बीच में एक ही आंसर है, ये आंसर होगा। ठीक है, आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्यावन। The population of village was नौ हज़ार आठ सौ in a year with increase in the population of male eight percent, that of female five percent, population of village become this, what was the number of male before increase. देखो क्वेश्चन बहुत आसान है, क्या बोल रखा है कि मेल है और फीमेल है, दोनों की संख्या दी है अपन को नौ हज़ार आठ सौ। कोई दिक्कत इसमें? कोई दिक्कत नहीं है। विलेज में मेल मेल है फीमेल है, दोनों की संख्या दे रखी है अपन को नौ हज़ार आठ सौ। अब क्या हुआ, मेल आठ परसेंट बढ़ गए और फीमेल कितनी बढ़ी है, पाँच परसेंट बढ़ी है, और ओवरऑल जनसंख्या कितनी हो गई दस हज़ार चार सौ अट्ठावन। दस हज़ार चार सौ अट्ठावन मतलब कितनी जनसंख्या बढ़ी है आप बोलोगे सर छः सौ अट्ठावन बढ़ गई। आठ परसेंट मेल बढ़े हैं, फीमेल बढ़ी है पाँच परसेंट, टोटल जनसंख्या कितनी बढ़ गई छः सौ अट्ठावन बढ़ गई। दस हज़ार चार सौ अट्ठावन में से नौ हज़ार आठ सौ माइनस कर दिया, कितना बचा छः सौ अट्ठावन। ये बात ठीक है, आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है। इस पाँच परसेंट को ऐसे लिख सकते हैं क्या, पाँच परसेंट प्लस तीन परसेंट, कोई दिक्कत? आप बोलो सर कोई दिक्कत नहीं है, लिख लो जो आपकी मर्जी। अब देखो मेल भी पाँच परसेंट बढ़े, इस तीन को कुछ देर के लिए भूल जाओ, इसको है ना आप इग्नोर कर दो कि मान लो लिखा ही नहीं है। फीमेल कितनी बढ़ी है, फीमेल भी पाँच परसेंट बढ़ी है, मेल भी पाँच परसेंट बढ़ी है, फीमेल भी पाँच परसेंट बढ़ी है, तो अपन बोल सकते हैं ओवरऑल जनसंख्या पाँच परसेंट बढ़ी है।
ओवरऑल जनसंख्या पाँच परसेंट बढ़ी है। यदि आदमी भी पाँच परसेंट बढ़ गए, पुरुष महिलाएं भी पाँच परसेंट बढ़ गई, तो ओवरऑल जनसंख्या पाँच परसेंट बढ़ गई कि नहीं बढ़ गई? आप बोलोगे सब बिल्कुल बढ़ गई। ओवरऑल जनसंख्या कितनी थी? नौ हज़ार आठ सौ। इसका पाँच परसेंट कितना हो जाएगा? इसका पाँच परसेंट मतलब एक बटे बीस, एक बटे बीस करो, इससे जीरो से जीरो कट जाएगा, इसका आधा चार नौ चार सौ नब्बे। ठीक है, जनसंख्या चार सौ नब्बे बढ़नी चाहिए थी। अगर इसकी पाँच परसेंट बढ़ी है, इसकी पाँच परसेंट बढ़ी है, तो जनसंख्या बढ़नी चाहिए थी कितनी? चार सौ नब्बे। लेकिन बढ़ी कितनी है? आप बोलोगे सर छः सौ अट्ठावन। कितनी एक्स्ट्रा बढ़ी है? चार सौ नब्बे। कितनी एक्स्ट्रा बढ़ी है? तो आप बोलोगे सर देखो इसमें से इसको माइनस कर लेते हैं, पंद्रह में से नौ जाएगा, छः बचेगा एक, एक सौ अड़सठ एक्स्ट्रा बढ़ी है। ये एक सौ अड़सठ एक्स्ट्रा किसकी वजह से बढ़ी है? ये जो तीन परसेंट मेल का है इसकी वजह से बढ़ी है। मतलब मेल का तीन परसेंट ही एक सौ अड़सठ है। मेल का तीन परसेंट अगर एक सौ अड़सठ है, तीन से काटो इसको, तीन पाँच पंद्रह, तीन छः अठारह, एक परसेंट कितना है? छप्पन है, और हंड्रेड परसेंट कितना हो जाएगा? पाँच हज़ार छः सौ। अपन से क्या पूछा है? गांव में पुरुषों की जनसंख्या कितनी थी? इनिशियली पूछा है कितनी थी? छप्पन सौ। ठीक है, इनिशियली ना पूछ के अपन से बाद वाली भी पूछ लेता तो कितनी बढ़ी आप बोलो सर आठ परसेंट बढ़ी है, तो एक सौ आठ परसेंट निकाल लेते। सौ परसेंट की वैल्यू अगर छप्पन सौ है तो एक सौ आठ परसेंट की वैल्यू इंटू एक सौ आठ बटे सौ। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखो क्वेश्चन नंबर एक सौ बावन क्या बोल रहा है? The present population of a village is this. Present population दे रखी, if the number of male increase by पच्चीस percent and number of female increase by पंद्रह percent then the population will become this. देखो मेल और फीमेल दोनों लोग हैं, दोनों मिला के कितने हैं? पंद्रह हज़ार दो सौ अस्सी है। ठीक है, मेल की जनसंख्या कितनी बढ़ गई? पच्चीस परसेंट बढ़ गई। फीमेल की जनसंख्या कितनी बढ़ गई? पंद्रह परसेंट बढ़ गई। और ओवरऑल जनसंख्या कितनी बढ़ गई? आप बोलो सर देखो ओवरऑल जनसंख्या पंद्रह हज़ार अठारह हज़ार चार सौ अस्सी हो गई, अठारह हज़ार चार सौ अट्ठाईस, इसमें से माइनस करना है इसको, कितना बचेगा? आठ, बारह में से आठ जाएंगे चार, एक, और इधर बचेगा तीन, तीन हज़ार एक सौ अड़तालीस ओवरऑल जनसंख्या बढ़ गई। ओवरऑल जनसंख्या कितनी बढ़ गई? तीन हज़ार एक सौ अड़तालीस बढ़ गई। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। इसकी पच्चीस परसेंट बढ़ी, अगर कहीं से इसको भी पच्चीस परसेंट बढ़ा लेते इसको क्या लिख लिया अपन ने, पंद्रह को पच्चीस माइनस दस लिख लिया, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं। अब अपन को दिख रहा है मेल भी पच्चीस परसेंट बढ़े हैं, फीमेल भी पच्चीस परसेंट बढ़ी है, मेल भी पच्चीस परसेंट बढ़े हैं, फीमेल भी पच्चीस परसेंट बढ़ी है, मतलब ओवरऑल जनसंख्या पच्चीस परसेंट बढ़ी होगी। अगर ओवरऑल जनसंख्या पच्चीस परसेंट बढ़ी है तो ये पहले जनसंख्या कितनी थी, ये थी, इसका पच्चीस परसेंट क्या हो जाएगा, पच्चीस परसेंट मतलब एक बटे चार, चार से भाग करना, चार तीन बारह, बचेगा कितना तीन, चार आठ है बत्तीस, चार दूनी आठ, तीन हज़ार आठ सौ बीस बढ़नी चाहिए थी जनसंख्या, लेकिन जनसंख्या बढ़ी कितनी है, आप बोलो सर तीन हज़ार एक सौ अड़तालीस बढ़ी है, ये तो कम बढ़ी है, किसकी वजह से, क्योंकि अपन ने ये एक्स्ट्रा लिख रखा है, इसमें से इसको माइनस कर लो, तीन हज़ार एक सौ अड़तालीस को माइनस कर लेंगे कितना आ जाएगा, आठ दस में से दो जाएंगे, आठ जाएंगे दो बचेगा, ग्यारह में से चार जाएंगे सात, और सात में से एक जाएगा छः, ये छः सौ बहत्तर एक्स्ट्रा बढ़ गई, छः सौ बहत्तर एक्स्ट्रा नहीं कम बढ़ी है, क्योंकि बढ़ी कितनी है अपन ने अभी बोला पच्चीस, एक्चुअल में बढ़ी है तीन हज़ार एक सौ अड़तालीस और अपन ने निकाला पच्चीस पच्चीस परसेंट, तो उससे क्या आ रहा है, ज़्यादा आ रहा है, ये इतनी ज़्यादा बढ़ी है, लेकिन एक्चुअल में बढ़ी कितनी है, एक्चुअल में तीन हज़ार एक सौ अड़तालीस, तो ये छः सौ बहत्तर क्या आ रहा है, एक्स्ट्रा आ रहा है, किसकी वजह से आ रहा है, इस दस परसेंट ऑफ फीमेल की वजह से आ रहा है, मतलब दस परसेंट ऑफ फीमेल क्या है, छः सौ बहत्तर है, तो हंड्रेड परसेंट ऑफ फीमेल कितना हो जाएगा, एक एक जीरो बढ़ा देंगे, फीमेल की जनसंख्या कितनी आ गई, छः हज़ार सात सौ बीस, ठीक है, छः सौ बहत्तर था ना, एक ही जीरो बढ़ाएंगे। अपन से क्वेश्चन में पूछा क्या है, गांव में पुरुषों और महिलाओं की वर्तमान जनसंख्या के बीच का अंतर बताना है, बीच का अंतर बताना है, बीच का अंतर बिल्कुल बता देंगे। पहले अपन क्या निकालते हैं, मेल की जनसंख्या, मेल की जनसंख्या कितनी हो जाएगी, देखो अगर ये छः हज़ार सात सौ बीस है और जनसंख्या थी कितनी पंद्रह हज़ार दो सौ अस्सी, तो ये कितनी बचेगी, टोटल जनसंख्या में से अगर फीमेल की माइनस कर दें तो मेल की आ जाएगी। आप बोलोगे हाँ सर बिल्कुल ठीक है, अस्सी में से बीस जाएंगे साठ बचेगा, सात में से दो जाएंगे पाँच, सात में से दो नहीं, अस्सी में से बीस, बारह में से सात जाएंगे पाँच बचेगा, और चौदह में से छः जाएंगे आठ बचेगा, आठ हज़ार पाँच सौ साठ आ गई। आठ हज़ार पाँच सौ साठ किसकी आ गई, मेल की। दोनों के बीच का अंतर बताना है, साठ माइनस बीस करेंगे चालीस यूनिट डिजिट आना चाहिए, इधर पंद्रह में से सात माइनस करेंगे आठ सात पंद्रह और एक, बिल्कुल अठारह सौ चालीस अपना करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है।
बिल्कुल ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरपन। Total population of city was पंचानवे हज़ार, मेल पॉपुलेशन इंक्रीज बाय चौदह पॉइंट दो percent and female population increase by सत्रह पॉइंट सात percent. Total population of town become this. If the total male पंद्रह परसेंट है और बॉयज़ है और फीमेल क्या है अठारह परसेंट और गर्ल्स है। Find the difference between the number of boys and girls. Number of boys और गर्ल्स के बीच का अंतर बताना है। तो देखो इस क्वेश्चन को तो बहुत आसानी से कर सकते थे अपन, अगर अपन ध्यान से देखें पंद्रह परसेंट और अठारह परसेंट दोनों में तीन तीन आता है। मेल का पंद्रह परसेंट क्या है बॉयज़ है और फीमेल का अठारह परसेंट क्या है गर्ल्स है। फीमेल का अठारह परसेंट क्या है गर्ल्स है। अब बोलो हाँ सर बिल्कुल ठीक है। दोनों का डिफरेंस बताना, दोनों का डिफरेंस। तो देखो मेल कुछ भी हो फीमेल कुछ भी हो, मेल और फीमेल की जनसंख्या सबसे पहली बात तो इंटीजर में आएगी। आप बोलो हाँ सर इंटीजर में आएगी, इंटीजर में आएगी इसका मतलब क्या, इसका मतलब ये है कि बटे में कुछ नहीं आएगा, और बटे में कुछ नहीं आएगा तो जो तीन यहाँ दिख रहा है, जो तीन यहाँ दिख रहा है मतलब तीन का मल्टीपल है ना तीन इंटू पाँच, तीन का मल्टीपल है ना तीन इंटू छः, मतलब आंसर जो भी होगा वो तीन का मल्टीपल होगा। आंसर क्या होगा, तीन का मल्टीपल होगा, और तीन का मल्टीपल एक ही ऑप्शन दिख रहा है, ये अपना करेक्ट आंसर हो गया। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को अपन लॉजिकली सोच के दिमाग से बिल्कुल कर ही सकते थे। बाकी मैं सॉल्यूशन तो अपन ने कर ही रखा है, अभी जिस तरीके से करते आ रहे हैं तो उसी तरीके से करेंगे। मेल प्लस फीमेल बराबर कितने, पंचानवे सौ। ठीक है, मेल कितने बढ़े हैं चौदह पॉइंट दो परसेंट, फीमेल कितनी बढ़ी है सत्रह पॉइंट सात परसेंट। चौदह पॉइंट दो परसेंट बढ़े और सत्रह पॉइंट सात परसेंट बढ़े। सत्रह पॉइंट सात परसेंट को ऐसे लिख लूँ, चौदह पॉइंट दो परसेंट प्लस चौदह और तीन सत्रह पॉइंट पाँच परसेंट। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। जनसंख्या बढ़ी कितनी है, ग्यारह हज़ार तीस में से पंचानवे हज़ार माइनस करना है, कितना आ जाएगा, पाँच और छः ग्यारह हज़ार, छः हज़ार तीस, पंचानवे हज़ार माइनस करना है ना, ये कितना है एक लाख दस हज़ार हो गया क्या, हाँ एक लाख दस हज़ार। तो देखो पाँच हज़ार इसमें जोड़ेंगे कितना हो जाएगा एक लाख दस हज़ार और जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा एक लाख दस हज़ार, तो दस पाँच पंद्रह हज़ार तीस बढ़ी है। कितनी बढ़ी है, पंद्रह हज़ार तीस बढ़ी है। इसमें जोड़ के देख लो ग्यारह हज़ार तीस आ जाएगी। ठीक है, जनसंख्या कितनी बढ़ी है, पंद्रह हज़ार तीस बढ़ी है। आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है। अगर अपन देखें मेल की कितनी बढ़ी है चौदह पॉइंट दो परसेंट, फीमेल की कितनी बढ़ी है चौदह पॉइंट दो परसेंट, तो ओवरऑल जनसंख्या चौदह पॉइंट दो परसेंट तो बढ़ी ही होगी।
ठीक है, तो पंचानवे हज़ार का चौदह पॉइंट दो परसेंट निकालो, परसेंट का मतलब बटे सौ और इस एक पॉइंट का मतलब बटे सौ, मतलब तीन जीरो से तीन जीरो कट गई। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। मल्टीप्लाई करना है तो इसको लिख लो क्या, सौ माइनस पाँच, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं है। एक सौ बयालीस का सौ में मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, चार चौदह हज़ार दो सौ। एक सौ बयालीस का पाँच में मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा, इसका आधा सेवेंटी वन, सात सौ दस। कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं है। इसमें से माइनस करना है, इसको माइनस कर लो। देखो 200 माइनस करेंगे पहले कितना बचेगा, चौदह हज़ार। चौदह हज़ार में से पाँच सौ माइनस करेंगे कितना बचेगा, तेरह पाँच सौ। दस और माइनस कर दो, तेरह चार सौ नब्बे। ठीक है, आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है। मतलब अपन ने क्या कर लिया, मेल की चौदह परसेंट बढ़ी है, फीमेल की चौदह पॉइंट दो परसेंट बढ़ी है, दोनों की चौदह पॉइंट दो परसेंट बढ़ी है और चौदह पॉइंट दो परसेंट क्या निकाल लिया अपन ने टोटल जनसंख्या का ये। बट एक्चुअल में जनसंख्या कितनी बढ़ी है, क्या था, तेरह हज़ार चार सौ नब्बे। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो इसमें से इसको माइनस कर लूँ, जीरो तेरह में से नौ जाएंगे कितना बचेगा, चार, इधर नौ, नौ में से चार जाएंगे पाँच, उधर पंद्रह सौ चालीस एक्स्ट्रा बढ़ी है। पंद्रह सौ चालीस एक्स्ट्रा किसकी वजह से आ रही, फीमेल का साढ़े तीन परसेंट की वजह से। पॉइंट हटाया, इधर एक जीरो और लग जाएगी। सात से काट लो, सात पंजा पैंतीस, सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह, ये आ गया पाँच परसेंट की वैल्यू। फीमेल का पाँच परसेंट कितना आ गया, बाईस सौ आ गया। फीमेल का पाँच परसेंट अगर बाईस सौ है तो बीस से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो हंड्रेड परसेंट ऑफ फीमेल क्या आ जाएगा, बीस से मल्टीप्लाई करेंगे ना चवालीस हज़ार। चवालीस हज़ार क्या है, फीमेल है। अगर चवालीस हज़ार फीमेल है, फीमेल कितने हैं, चवालीस हज़ार है, तो मेल कितने आ गए आप बोलो सर पंचानवे हज़ार में से अगर अपन चवालीस हज़ार माइनस कर देंगे तो कितना बचेगा, एक हज़ार। देखो पाँच हज़ार में से चार हज़ार माइनस करें एक हज़ार, और नौ हज़ार में से चार हज़ार माइनस करें पाँच हज़ार, इक्यावन हज़ार क्या हो गए, मेल हो गए। इक्यावन हज़ार क्या हो गए, मेल हो गए। अपन से क्या बोल रखा है, अपन से बोल रखा है कि पुरुषों की संख्या का पंद्रह परसेंट क्या है, लड़के हैं, तो इसका पंद्रह परसेंट निकालेंगे, मतलब तीन बटे बीस, या डायरेक्ट पंद्रह परसेंट निकालो, पंद्रह का मल्टीप्लाई कर लो। तो देखो दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगी, एक जीरो आएगी, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह पॉइंट पचहत्तर और एक छिहत्तर, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। लड़कियां कितनी है, अठारह परसेंट है, इसका अठारह परसेंट निकालो, जीरो आएगी एक, अठारह चौको बहत्तर की दो, अठारह चौको बहत्तर सेवन नाइन। दोनों का डिफरेंस निकालना है अपन को, दोनों का डिफरेंस कितना हो जाएगा, आप बोलो सर जीरो, बारह में से पाँच जाएंगे सात और आठ में से छः जाएगा दो, दो सौ सत्तर आंसर आ गया। ठीक है, थोड़ा सा कैलकुलेटिव है क्वेश्चन, बाकी कोई दिक्कत वाली बात नहीं, तरीका वही है जिससे अपन पहले कर रहे थे। आगे देखो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ चौवन है। In a library दो सौ दस, दो हज़ार दस library contain a total number of book ग्यारह पाँच सौ in two categories, fiction और नॉन फिक्शन, दो कैटेगरीज में फिक्शन और non fiction. In दो हज़ार पंद्रह library contains number of book in two categories. During this period there was ten percent increase in the fiction category and twelve percent increase in the non-fiction categories. How many fiction books were in the library in दो हज़ार पंद्रह? ठीक है, आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, सेम उसी जैसा क्वेश्चन है। वहाँ पे मेल फीमेल था, यहाँ पे क्या है, फिक्शन नॉन फिक्शन है, तो fiction plus non fiction initially कितने थे, ग्यारह हज़ार पाँच सौ। ठीक है, बढ़ कितने का है आप बोलो सर देखो दस परसेंट बढ़ी है क्या फिक्शन, और बारह परसेंट क्या बढ़ी है नॉन फिक्शन, तो इसको भी लिख लो दस प्लस दो, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं है। और टोटल बढ़ी कितनी है, टोटल बढ़ी है ग्यारह हज़ार पाँच सौ में से बारह हज़ार चार, बारह हज़ार चार सात सौ साठ में से ग्यारह हज़ार पाँच सौ माइनस करेंगे कितना बचेगा, दो सौ, दो सौ साठ और एक हज़ार, एक हज़ार दो सौ साठ। ठीक है, एक हज़ार दो सौ साठ टोटल बढ़ी है। दस परसेंट फिक्शन बनी है, दस परसेंट नॉन फिक्शन बढ़ी है, तो ओवरऑल जनसंख्या कितनी बढ़ी है, दस परसेंट। इसका दस परसेंट कितना हो जाएगा, ग्यारह सौ पचास। एक्स्ट्रा कितना आ रहा है आप बोलो सर, एक्स्ट्रा आ रहा है एक सौ दस। ये एक सौ दस एक्स्ट्रा किसकी वजह से आ रहा है, नॉन फिक्शन के दो परसेंट की वजह से। तो नॉन फिक्शन का दो परसेंट कितना आ गया, एक सौ दस। नॉन फिक्शन का दो परसेंट एक सौ दस आ गया, दो से अगर पचास से मल्टीप्लाई कर लो तो सौ परसेंट कितना हो जाएगा, नॉन फिक्शन का सौ परसेंट पचास से मल्टीप्लाई किया पचपन और दो जीरो, पाँच हज़ार पाँच सौ। ठीक है, आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अपन से पूछा क्या है, आप बोलो सर पूछा है अपन से कि दो हज़ार पंद्रह में कितनी फिक्शन बुक है, कितनी फिक्शन बुक है। देखो इनिशियली पचपन सौ फिक्शन बुक थी, तो नॉन फिक्शन कितनी आ जाएगी, पाँच हज़ार पाँच सौ माइनस करना है ग्यारह हज़ार पाँच सौ में, तो कितना बचेगा, छः हज़ार। और छः हज़ार पर बढ़ी कितनी है, दस परसेंट। अगर दस परसेंट बढ़ी है तो कितनी हो जाएगी होगी, छः हज़ार का दस परसेंट छः सौ, छः सौ बढ़ गई होंगी, छः हज़ार छः सौ हो गई। ये आ गई दो हज़ार पंद्रह में नॉन फिक्शन कैटेगरी की जनसंख्या। कोई दिक्कत, जनसंख्या नहीं संख्या, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखो एक और क्वेश्चन इसी टाइप का, Total salary of Gaurav and Azam in a company was this. तो गौरव और आजम दो बंदे हैं, इनकी टोटल सैलरी कितनी है, फोर सेवन फाइव टू जीरो, ठीक है। आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है। अब क्या हुआ, salary of Gaurav increase by तेईस परसेंट एंड आजम की इंक्रीज बाय तीस परसेंट। आजम की कितनी बढ़ी है, तीस परसेंट, तो तेईस को भी अपन लिख सकते हैं तीस माइनस सात, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। और टोटल उनकी सैलरी कितनी बढ़ हो गई, ये हो गई। तो अगर अपन देखें कितनी बढ़ी है, फोर सेवन फाइव टू जीरो, यह जाएगा कितना, आठ जीरो चार दो एक, कितनी बढ़ी है, बारह हज़ार चार सौ आठ रुपये बढ़ी है, बारह हज़ार चार सौ आठ रुपये बढ़ी है। आप बोलो सर हाँ बिल्कुल ठीक है, बारह हज़ार चार सौ साठ रुपये बढ़ी, आठ रुपये बढ़ी है। तीस परसेंट गौरव की बढ़ी है, तीस परसेंट आजम की बढ़ी है, मतलब ओवरऑल तीस परसेंट बढ़ी हुई होगी। तो four seven four seven five two zero, इसका क्या निकालना है अपन को, तीस परसेंट निकालना है। तीस परसेंट मतलब तीस बटे सौ, दो जीरो से दो जीरो कट गए, तीन से मल्टीप्लाई कर लो, तीन दूनी छः, तीन पाँच छः पंद्रह, तीस सात इक्कीस और एक बाईस, तीस चौके बारह और दो चौदह, कितनी बढ़ गई, चौदह हज़ार दो सौ छप्पन बढ़ी। लेकिन क्वेश्चन में तो ये दे रखा है, ऐसा क्यों दे रखा है, इससे ये कम है, कम इसलिए दे रखा है क्योंकि अपन ने जो गौरव की सैलरी है ना उसको बढ़ा के लिख रखा था, बढ़ा के लिख रखा था भैया तो बढ़ा हुआ आंसर आएगा। मतलब एक्स्ट्रा किसकी वजह से आ रहा है, एक्स्ट्रा कितना आ रहा है पहले वो तो देखो, बारह हज़ार चार सौ आठ में से माइनस करेंगे कितना एक्स्ट्रा आ रहा है, सोलह में से आठ जाएंगे आठ बचेगा, ये बचेगा चार, बारह में से चार जाएंगे आठ बचेगा और इधर तेरह में से बारह जाएगा एक बचेगा, कितना आ रहा अठारह हज़ार अठारह सौ अड़तालीस। ये एक्स्ट्रा किस वजह से आ रहा है, गौरव की सैलरी सात परसेंट अपन ने एक्स्ट्रा बढ़ा दी थी, इसकी वजह से आ रहा है। सात परसेंट की वैल्यू कितनी है, अठारह सौ अड़तालीस, सात से काट लेंगे इसको, सात दूनी चौदह, बचेगा कितना चार सात छः बयालीस, सात चौको अट्ठाईस। तो गौरव की सैलरी का हंड्रेड परसेंट कितना आ जाएगा, टू सिक्स फोर डबल जीरो.
Two six four double zero. ये क्या आ गया, गौरव की सैलरी का हंड्रेड परसेंट। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अपन से क्या पूछा है, उनके वेतन का अंतर बताओ, अंतर बताओ। अब अपन से इनिशियल फाइनल कुछ बोल नहीं रखा तो अपन इनिशियल का ही निकालेंगे। ठीक है, आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। गौरव की सैलरी कितनी है, छब्बीस हज़ार चार सौ। तो आजम की सैलरी कितनी होगी, आप बोलो सर इसमें छब्बीस हज़ार चार सौ माइनस कर लो, कितना बचेगा, जीरो दो एक एक दो, इक्कीस हज़ार एक सौ बीस। दोनों का अंतर बताना, दोनों का अंतर निकाल लो। देखो चार सौ में से एक सौ बीस माइनस करेंगे कितना बचेगा, दो सौ अस्सी। एक ही ऑप्शन में दिख रहा है। छब्बीस में से इक्कीस माइनस करेंगे कितना बचेगा, पाँच, पाँच हज़ार दो सौ अस्सी अपना करेक्ट आंसर हो गया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 156। देखो यहाँ से एक नया टाइप स्टार्ट हो गया अपने सामने। क्या है नया टाइप, इनकम बराबर एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग। हिंदी में क्या बोलेंगे, आय बराबर खर्चा प्लस बचत। आप बोलो सर ये तो सबको पता है, जितनी भी इनकम होती है, जितनी भी अपनी इनकम है, या तो उसमें से खर्चा करते हैं अपन, और खर्चा नहीं करते तो वो बचत हो जाती है। ठीक है, बेसिक सा टाइप है। आप बोलो हाँ सर इनकम बराबर एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग, ये हो गया अपना कॉन्सेप्ट। इसको और शॉर्ट में कैसे लिखेंगे, इनकम बराबर एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अब क्वेश्चन को पढ़ो, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the ratio of the income and expenditure, income और एक्सपेंडिचर का इन का रेशो दिया है। इनकम अगर पाँच है तो एक्सपेंडिचर कितना, दो है। अगर इनकम पाँच है एक्सपेंडिचर दो है तो सेविंग कितनी हो जाएगी, आप बोलो सर तीन। यदि खर्चा आपकी आय पाँच रुपये है और खर्चा दो रुपये कर रहे हो आप, तो तीन रुपये बचा ही तो रहे हो। ठीक है, आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है। What percent of income is saving, saving का इनकम का कितना परसेंट सेविंग है, आप बोलो सर तीन सेविंग है पाँच का, और तीन बटे पाँच का मतलब होता है साठ परसेंट सेविंग है। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। आगे देखो क्वेश्चन क्या है, Raghav spend अस्सी percent of his income, if his income increase by twelve percent and saving decrease by दस percent, then what will be the percentage increase और डिक्रीज इन his expenditure. देखो अपन ने कॉन्सेप्ट क्या पढ़ा, इनकम बराबर क्या होता है, एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग। यही कॉन्सेप्ट है, इनकम बराबर क्या है, एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग। राघव अस्सी परसेंट उसकी इनकम का इन्वेस्ट करता है। अब देखो इसको करने के ना तीन तरीके हैं। एक तरीका है सौ मान के करो, दूसरा तरीका है फ्रैक्शन में कन्वर्ट करके करो, और तीसरा तरीका है डेविएशन।
कब कब लगेंगे वो भी बता देता हूँ। देखो अगर आपको डाटा आसान दिया है तो सौ मान के करेंगे, अगर डाटा टिपिकल Percentage दिए तो फ्रैक्शन में बदल के करेंगे, ठीक है, मतलब रेशो लेके करेंगे। और डाटा अगर इन दोनों से सॉल्व करने पे आसान नहीं बन रहा तो डेविएशन से करेंगे, ठीक है। तो डेविएशन मैं आपको तभी बताऊंगा जब डाटा कठिन आने लगेगा। अभी डाटा आसान है, अस्सी परसेंट, दस परसेंट, बारह परसेंट, सौ मान के कर सकते हैं अपन, ठीक है। इनकम को मान लिया अपन ने सौ, क्या बोला है राघव अस्सी परसेंट स्पेंड कर देता है उसकी इनकम का, मतलब इनकम अगर सौ है तो अस्सी रुपये वो खर्च कर देता है, तो बचाता कितने होगा, बीस रुपये, ठीक है। आप बोलो सब बिल्कुल ठीक है। If his income increases by twelve percent, यदि उसकी इनकम कितनी बढ़ गई, बारह परसेंट बढ़ गई, सौ पे बारह परसेंट बढ़ गई, कितनी हो गई, एक सौ बारह, ठीक है। सेविंग डिक्रीजेज बाय दस परसेंट, सेविंग दस परसेंट कम हो गई, बीस का दस परसेंट कितना हो जाएगा, आप बोलो सर सेविंग हो गई अठारह, तो उसकी खर्चा कितना हो जाएगा, एक सौ बारह में से अगर अठारह माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा, सौ में से छः माइनस करेंगे नाइन्टी फोर, ठीक है। आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है। तो एक्सपेंडिचर कितना बढ़ गया, आप बोलो सर चौदह रुपये बढ़ गया, तो उसके खर्चा में वृद्धि बतानी कितनी, चौदह, चौदह बटे अस्सी, चौदह बटे अस्सी कट जाएगा कितने से, सात बटे चालीस। खर्चे में प्रति प्रतिशत वृद्धि बतानी ना, सात बटे चालीस। देखो एक बटे चालीस क्या होता है, आप बोलो सर एक बटे चालीस होता है ढाई परसेंट, एक बटे चालीस होता है ढाई परसेंट, है ना। इसका सात गुना कितना हो जाएगा, पच्चीस सत्तर एक सौ पचहत्तर, सत्रह पॉइंट पाँच परसेंट। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है। आगे देखो अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, Monika spend seventy two percent of her income. Monika क्या करती है, सेवेंटी टू परसेंट खर्च कर देती है। इनकम बराबर क्या है, एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग। यदि सौ रुपये उसकी इनकम है तो बहत्तर रुपये खर्च कर रही है, बहत्तर रुपये खर्च कर रही है तो बता बचा कितने रही है, आप बोलो सर अट्ठाईस रुपये बचा रही है, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। If her income increases by बीस परसेंट, उसकी इनकम कितनी बढ़ गई, बीस परसेंट बढ़ गई, सौ का बीस परसेंट। देखो अच्छा इसको है ना अपन ने ये किया था ना, ये ना करके अपन क्या कर सकते थे कि अकेला अपन से चेंज ही पूछा है ना, तो चेंज चेंज लिख लेते। जैसे उसकी इनकम कितनी बढ़ी है, बारह परसेंट बढ़ी है, तो सौ का बारह परसेंट कितना हो जाएगा, बारह बढ़ी है, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। उसकी आय बारह परसेंट बढ़ी, उसकी बचत दस परसेंट कम हो गई, दस परसेंट बीस का दस परसेंट दो, दो रुपये कम हो गई, ठीक है। आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है। इनकम बारह रुपये बढ़ गई, बचत दो रुपये कम हो गई, तो खर्चा कितना बढ़ गया होगा, आप बोलो सर खर्चा चौदह रुपये बढ़ गया होगा। एक तो बारह रुपये इनकम में बढ़ी जो, वो भी उसने खर्चा करे होंगे, और बचत अगर कम हो रही है मतलब उसने खर्चा कर दी, ठीक है। तो यहाँ से ये चौदह डायरेक्ट आ गया, मतलब ये स्टेप लिखने की ज़रूरत नहीं थी अपन को, डायरेक्ट अपन बता सकते हैं चौदह बटे अस्सी, चौदह बटे अस्सी का मतलब सात बटे चालीस, और सात बटे चालीस सबको पता है सत्रह पॉइंट पाँच परसेंट।
ठीक है, बिल्कुल ठीक है। जैसे इस क्वेश्चन में करेंगे अब अपन, यदि उसकी आय में बीस परसेंट की वृद्धि हुई, बीस परसेंट की वृद्धि मतलब सौ पे बीस परसेंट बढ़ी, कितनी बढ़ी, बीस रुपये बढ़ गई, ठीक है। और उसकी बचत में पंद्रह परसेंट की वृद्धि हुई, बचत पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट का मतलब क्या होता है, तीन बटे बीस, तीन बटे बीस निकालना है अट्ठाईस का, तीन बटे बीस निकालना है किसका, अट्ठाईस का। तो देखो दो से ये कट जाएगा चौदह, चौदह तीन बयालीस, चार पॉइंट दो हो जाएगा। चार पॉइंट दो क्या हुआ, उसकी बचत बढ़ गई, तो उसकी एक्सपेंडिचर कितना बढ़ा होगा। आप बोलोगे सर देखो उसकी इनकम बीस रुपये बढ़ी थी, इनकम कितनी बढ़ी थी, बीस रुपये, और बचत उसने जो बीस रुपये बढ़े थे ना उसमें से चार पॉइंट दो रुपये तो उसने बचत में रख लिए, बीस रुपये में से चार पॉइंट दो रुपये तो उसने बचत में कर लिए, तो बाकी बचे का क्या हुआ होगा, बाकी बचे खर्च कर दिए होंगे, बाकी बचे खर्च कर दिए होंगे तो ये कितने आ जाएंगे, पंद्रह पॉइंट आठ। कितने खर्च कर दिए, पंद्रह पॉइंट आठ। बाकी ऐसे देख लो पंद्रह पॉइंट आठ और चार पॉइंट दो मिला के कितना होना चाहिए, बीस होना चाहिए, पंद्रह चार उन्नीस और एक बीस, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो एक्सपेंडिचर अपन से पूछा एक्सपेंडिचर कितना बढ़ा, पंद्रह पॉइंट आठ बढ़ा है किस पे, बहत्तर पे। अगर अपन बहत्तर का दस परसेंट देखें तो कितना आएगा, आप बोलो सर सेवन पॉइंट टू आएगा। और इसका अगर बीस परसेंट देखें तो कितना हो जाएगा, चौदह पॉइंट चार, ये क्या है दस परसेंट, बीस परसेंट कितना हो जाएगा, चौदह पॉइंट चार, और बीस परसेंट से ज़्यादा आंसर आएगा, ये आंसर हो नहीं सकता, ठीक है। अब देखो अगर इसका दस परसेंट ये है तो एक परसेंट कितना हो जाएगा, आप बोलो सर एक परसेंट सात पॉइंट दो, और दो परसेंट ये इससे कितना कम है, पंद्रह पॉइंट आठ चौदह पॉइंट चार से कितना कम है, आप बोलो सर इसमें वन पॉइंट फोर और जोड़ना पड़ेगा, जब जाके पंद्रह पॉइंट आठ बनेगा जो अपन को चाहिए, जब जाके क्या बनेगा पंद्रह पॉइंट आठ जो अपन को चाहिए, वन पॉइंट फोर। इसका अगर बीस परसेंट चौदह पॉइंट चार है तो दो परसेंट क्या होगा, आप बोलो सर दो परसेंट होगा वन पॉइंट फोर फोर, मतलब दो परसेंट से कम बड़ी होगी, मतलब कितनी इक्कीस पॉइंट नाइन परसेंट। अगर बाईस परसेंट आता तो कितना हो जाता, आप बोलते सर बाईस परसेंट आता तो ये हो जाता पंद्रह पॉइंट, देखो चौदह पॉइंट चार में एक पॉइंट चार चार और बढ़ जाते तो ये हो जाता पंद्रह पॉइंट आठ चार हो जाता, लेकिन पंद्रह पॉइंट आठ चार से कम है थोड़ा सा, पंद्रह पॉइंट आठ जीरो है तो बाईस परसेंट से थोड़ा सा कम आंसर हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। बेसिक तरीका यही है, इंटू हंड्रेड परसेंट करके इसको सॉल्व कर लो।
आगे देखते हैं question number 159। Annu spend 68% of her monthly income. If her monthly income increases by 20% and her monthly saving increase by nine is to three by eight percent. Nine is to three by eight percent कितना हो जाएगा, नौ अट्ठे बहत्तर और तीन पचहत्तर बटे आठ सौ, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौको सौ, मतलब आठ चौको बत्तीस, तीन बटे बत्तीस। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। देखो अपन ने उसकी इनकम बराबर क्या होता है, एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग। इनकम मानी अपन ने सौ रुपये, तो अड़सठ रुपये वो खर्च कर देती है। आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है, अड़सठ रुपये खर्च कर देती है, तो बचा कितने रही है, बत्तीस रुपये बचा रही है। ठीक है, अड़सठ और बत्तीस सौ। अब उसकी मंथली इनकम कितनी हो गई, बीस परसेंट बढ़ गई, सौ का बीस परसेंट बीस रुपये बढ़ गई, और उसकी सेविंग बढ़ गई कितनी, तीन बटे बत्तीस, मतलब यदि उसकी सेविंग बत्तीस रुपये होगी तो तीन रुपये बढ़ गई, और बत्तीस रुपये ही सेविंग दे रखा है मतलब तीन रुपये बढ़ गई। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। इनकम बढ़ी है उसकी बीस परसेंट, बीस रुपये इनकम उसकी बीस रुपये बढ़ी है, सेविंग तीन रुपये, तो एक्सपेंडिचर कितना बढ़ा होगा, सत्रह रुपये। एक्सपेंडिचर सत्रह रुपये अपन से यही पूछा है, सत्रह, सत्रह चौके अड़सठ, सत्रह बटे अड़सठ, सत्रह चौके अड़सठ, एक बटे चार, एक बटे चार का मतलब पच्चीस परसेंट। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखो क्वेश्चन नंबर एक सौ साठ, the ratio of the expenditure to saving of a women is two ratio one. Income बराबर क्या होता है, एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग। एक्सपेंडिचर कितना है, दो है, सेविंग एक रुपये है, तो इनकम कितनी हो जाएगी, दो और एक तीन रुपये। If her income in and expenditure increase by सत्रह और तेरह परसेंट। अब देखो सत्रह और तेरह परसेंट निकालना है, एक तो तरीका यही है कि डायरेक्ट इसका सत्रह परसेंट निकालो, इनकम का कितना हो जाएगा, सत्रह तीन इक्यावन और दो के बाद पॉइंट आ जाएगा पॉइंट फाइव वन। दूसरा तरीका क्या है कि आप यहाँ दो जीरो पहले ही लगा लो, इसको कर लो तीन सौ, इसको कर लो दो सौ और इसको कर लो सौ। तो इससे क्या फ़ायदा हो जाएगा, जब अपन तीन सौ का सत्रह परसेंट निकालेंगे, तीन सौ का सत्रह परसेंट मतलब सत्रह बटे सौ, तो ये दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगे, पॉइंट की दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, तो तीन सौ का सत्रह परसेंट कितना हो जाएगा, इक्यावन रुपये उसकी इनकम बढ़ी है। ठीक है, और तेरह परसेंट क्या बढ़ा है उसका एक्सपेंडिचर, दो सौ का तेरह परसेंट कितना हो जाएगा, तेरह दूनी छब्बीस, छब्बीस रुपये उसकी क्या बनी, बढ़ गया एक्सपेंडिचर। तो उसकी सेविंग कितनी बड़ी होगी, आप बोलोगे सर इनकम में से एक्सपेंडिचर माइनस कर लो, सेविंग आ जाएगा, ग्यारह में से छः जाएंगे पाँच और चार में से दो जाएंगे दो, पच्चीस, पच्चीस रुपये उसकी सेविंग बढ़ी है और सौ पर दिया है तो मतलब डायरेक्ट पच्चीस परसेंट।
ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ इकसठ। Renu spend sixty eight percent of her income. When her income increases by चालीस percent, she increase her expenditure by तीस परसेंट, हर सेविंग इंक्रीजेज। कॉन्सेप्ट क्या है? इनकम बराबर एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग। इनकम बराबर एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग। इनकम माना अपन ने सौ रुपये, स्पेंड कर रही अड़सठ रुपये, बचा कितने रही है? बत्तीस रुपये। उसकी इनकम बढ़ गई चालीस परसेंट, मतलब चालीस रुपये बढ़ गई। इनकम कितनी बढ़ गई? चालीस परसेंट, मतलब चालीस रुपये बढ़ गई। और एक्सपेंडिचर बढ़ गया तीस परसेंट। तीस परसेंट किसका? अड़सठ का। अड़सठ का तीस परसेंट कितना हो जाएगा? तीन बटे दस, तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, आठ तीन चौबीस और छः तीन अठारह, छः तीन अठारह और दो बीस पॉइंट चार। ठीक है, उसका एक्सपेंडिचर बढ़ गया बीस पॉइंट चार, तो उसकी सेविंग कितनी बढ़ी होगी? आप बोलोगे सर देखो चालीस रुपये इनकम बढ़ी है, बीस पॉइंट चार उसने खर्चा कर दिया तो बचा कितना? उन्नीस पॉइंट छः। ये उसकी सेविंग बढ़ी होगी। अपन से बचत में हुई वृद्धि बतानी है। देखो बत्तीस का अगर अपन पचास परसेंट भी देखें, बत्तीस का पचास परसेंट मतलब आधा, मतलब सोलह आएगा, तो पचास से तो बड़ा आंसर होगा, ये आंसर हो नहीं सकता। ठीक है, अब देखो साठ के पचास से वो बहुत बड़ा होगा, इक्यावन भी आंसर नहीं हो सकता। साठ परसेंट मतलब इसका दस परसेंट कितना हो जाएगा? थ्री पॉइंट टू। इसमें जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? आप बोलो सच सोलह और तीन उन्नीस पॉइंट दो, ये हो गया साठ परसेंट, मतलब साठ परसेंट से थोड़ा सा बड़ा आंसर आएगा, साठ परसेंट से बड़े दोनों आंसर है। ठीक है, इसका ढाई परसेंट कितना हो जाएगा? ढाई परसेंट क्या होता है? एक बटे चालीस। ठीक है, तो चार से काट लो, चार आठ है बत्तीस, पॉइंट एट होगा ढाई परसेंट। साठ पे अगर अपन ढाई परसेंट और बढ़ाएंगे, पॉइंट एट मतलब वन नाइन्टी थ्री हो जाएगी, और वन नाइन्टी थ्री थो, थोड़ी हुई है, वन नाइन नाइनटीन पॉइंट सिक्स हुई है, मतलब आंसर क्या हुआ? क्योंकि सिर्फ कितनी बढ़ रही, पॉइंट चार बढ़ रही है ना, पॉइंट चार, और पॉइंट चार कितना हो जाएगा बत्तीस का? वन पॉइंट टू फाइव परसेंट, एक बटे अस्सी करके देख लो, बत्तीस का एक बटे अस्सी कितना हो जाएगा? आठ से काटेंगे, आठ चौको बत्तीस पॉइंट चार। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। बाकी तरीका बेसिक क्या है? Nineteen point six divide by बत्तीस इंटू हंड्रेड परसेंट, इसको सॉल्व करके आंसर आ जाएगा डायरेक्ट ये। ठीक है, आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ बासठ। अब man spend seventy two percent of her income. Income बराबर क्या होता है? Expenditure plus saving.
एक आदमी बहत्तर रुपये खर्च कर रहा है, अगर बहत्तर रुपये खर्च कर रहा है, सौ रुपये उसकी इनकम है, तो बचा कितने रहा है? आप बोलोगे सर बचा वो कितना, तीस में से दो, अट्ठाईस रुपये बचा रहा है। अब उसकी इनकम बढ़ गई अट्ठाईस परसेंट, मतलब अट्ठाईस रुपये बढ़ गई। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। फिर क्या हुआ, इनकम बढ़ गई उसकी अट्ठाईस रुपये और इसका एक्सपेंडिचर बढ़ गया पच्चीस परसेंट। पच्चीस परसेंट का मतलब एक बटे चार, बहत्तर का एक बटे चार कितना हो जाएगा, अठारह, अठारह रुपये बढ़ गया। तो उसकी सेविंग कितनी बड़ी होगी? आप बोलोगे सर अट्ठाईस इनकम बढ़ी है, एक्सपेंडिचर अठारह बढ़ा है, तो दस सेविंग बढ़ी, दस सेविंग बढ़ी, अपन को Percentage में निकालना है। देखो आंसर तीस परसेंट के आसपास दिया है, इसका दस परसेंट कितना हो जाएगा, दो पॉइंट आठ, और अगर इसको चार से मल्टीप्लाई कर देंगे तो अट्ठाईस चौको, देखो आठ चौको बत्तीस, दो चौको आठ, आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह पॉइंट दो हो जाएगा, अट्ठाईस चौको एक सौ बारह। तो ये तो ज़्यादा हो जाएगा, मतलब चालीस परसेंट तो पहुँचेगा नहीं, तीस परसेंट देखो कितना हुआ, एट पॉइंट फोर, मतलब तीस परसेंट से ज़्यादा आएगा, तीस परसेंट से ज़्यादा आएगा, इसके आसपास भी नहीं होगा। अब पैंतीस और अड़तीस दो ऑप्शन में फंस गए, तो अपन पैंतीस परसेंट निकाल लेते हैं, इसका तीस परसेंट कितना हो गया, एट पॉइंट चार, ठीक है। पाँच परसेंट कितना हो जाएगा, देखो दस परसेंट अगर दो पॉइंट आठ है तो पाँच परसेंट इसका आधा एक पॉइंट चार हो जाएगा, तो आठ पॉइंट चार में एक पॉइंट चार और जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, नौ पॉइंट आठ, मतलब पैंतीस परसेंट से थोड़ा सा बड़ा आंसर आएगा, जो कि ये ऑप्शन है। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरसठ। Sudha saves पंद्रह percent of her income if her expenditure increases by बीस परसेंट। इनकम बराबर क्या होता है, एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग। ठीक है, सुधा की इनकम सौ रुपये, पंद्रह परसेंट वो सेव करती है, मतलब पंद्रह रुपये सेव करती है, खर्च कितने कर रही है, पचासी रुपये। अब उसका एक्सपेंडिचर बीस परसेंट बढ़ गया, एक्सपेंडिचर बीस परसेंट बढ़ गया, बीस परसेंट का मतलब एक बटे पाँच बढ़ गया। ठीक है, एक बटे पाँच कितना हो जाएगा, आप बोलो सर सत्रह पॉइंट पचासी, सत्रह पंजे पचासी, सत्रह रुपये बढ़ गया। और उसकी सेविंग कितनी बढ़ गई, साठ परसेंट बढ़ गई। साठ परसेंट का मतलब, या इसका साठ परसेंट ऐसे ही निकालो, पंद्रह छिक्का नब्बे, नौ, नौ रुपये बढ़ गई इसकी सेविंग। ठीक है, तो उसकी इनकम कितनी बड़ी होगी? आप बोलोगे सर दोनों को जोड़ लो, इनकम आ जाएगी। खर्चा सत्रह रुपये बढ़ा लिया उसने, सेविंग नौ रुपये बढ़ा दी, इनकम जितनी बड़ी होगी या तो खर्चा करेगा या सेविंग करेगी। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, नौ और सात सोलह, छब्बीस। सौ पे कोई भी चेंज आता है डायरेक्ट Percentage में आता है, छब्बीस परसेंट बढ़ गई। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखते हैं एक सौ चौंसठ। देखो अब ये आ गया क्या, टिपिकल Percentage वाले, तो इसको करेंगे अपन रेशियो मेथड से। अभी तक अपन सौ मान के कर रहे थे, अब अपन करेंगे रेशियो मेथड से। चवालीस पॉइंट चार चार परसेंट का मतलब क्या होता है, आप बोलो सर चवालीस पॉइंट चार चार परसेंट का मतलब हो जाएगा चार बटे नौ। ठीक है, तो राजू की इनकम बराबर फॉर्मूला क्या है, इनकम बराबर एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग, फॉर्मूला यही है, फॉर्मूला चेंज नहीं होगा। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। राजू की इनकम चवालीस पॉइंट चार चार परसेंट मोर है उसके एक्सपेंडिचर से, उसका एक्सपेंडिचर बेस वैल्यू नौ और इससे चार रुपये ज़्यादा है, चार रुपये ज़्यादा क्या है इनकम है, मतलब ग्यारह, ग्यारह नहीं नौ चार तेरह, उसकी सेविंग कितनी आ गई चार रुपये। ठीक है, अपन को क्या दिया है, एक्सपेंडिचर से चार रुपये ज़्यादा इनकम है, मतलब एक्सपेंडिचर खर्चा इसने नौ रुपये कर दिए, उसके अलावा भी उस पर चार रुपये बच जाते हैं, नौ और चार तेरह रुपये उसकी इनकम हो गई। अब क्या बोल रहा है, if his income increases by साठ percent and expenditure increases by सत्तर परसेंट। अब देखो साठ और सत्तर परसेंट निकालना है, तो एक काम करते हैं एक एक जीरो बढ़ा लेते हैं। ठीक है, अब बोलो सब बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसका इनकम कितनी बढ़ी, साठ परसेंट बढ़ी, तेरह छिंग अठहत्तर, एक सौ तीस का साठ परसेंट अठहत्तर रुपये बढ़ी, और उसका एक्सपेंडिचर कितना बढ़ा, सत्तर परसेंट बढ़ा। एक्सपेंडिचर कितना था, नौ, नौ सत्तर तिरसठ रुपये, खर्चा उसका तिरसठ रुपये बढ़ा है। ठीक है, तो उसकी सेविंग कितनी बढ़ी होगी, आप बोलोगे सर उसकी सेविंग खर्च इनकम अगर अठहत्तर बढ़ी है, खर्चा तिरसठ बढ़ा है, तो सेविंग कितनी आ जाएगी, पाँच एक पंद्रह रुपये। अपन से पूछा क्या है और क्वेश्चन में बोल रखा है उसकी बचत बारह हज़ार रुपये बढ़ जाती है, बढ़ी कितनी है, पंद्रह पर यूनिट, पंद्रह यूनिट की वैल्यू दी है अपन को बारह हज़ार रुपये, पंद्रह यूनिट की वैल्यू यदि बारह हज़ार रुपये दिए कितने गुना, आठ और दो जीरो आठ सौ गुना। ठीक है, अपन से पूछा क्या है, आप बोलोगे सर उसकी प्रारंभिक व्यय और प्रारंभिक बचत का अंतर बताना है। प्रारंभिक व्यय और बचत का अंतर कितना है, पचास, नब्बे और चालीस के बीच का अंतर कितना है, पचास यूनिट की वैल्यू निकालनी कितनी हो जाएगी, पाँच अट्ठे चालीस। ठीक है, चालीस हज़ार रुपये।
क्वेश्चन नंबर 165 है अपने सामने, इसमें क्या दिया है, Sahil spend 87.5% of his income. देखो 87.5% का हो जाएगा सात बटे आठ, एक बटे आठ होता है साढ़े बारह परसेंट, उसका सात गुना है ये। Eleven is to one by nine percent का हो जाएगा एक बटे नौ, और फोर्टीन पॉइंट टू एट परसेंट का हो जाएगा एक बटे सात। ठीक है, आप बोलो सब बिल्कुल ठीक है। अपन ने फॉर्मूला एक ही पढ़ रखा है, इनकम बराबर एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग, अच्छी बात है। अब क्या हुआ देखो, Sahil spend 87.5% of his income, मतलब उसकी इनकम यदि आठ रुपये है तो वो सात रुपये खर्च कर रहा है। ये इस लाइन का मतलब हो गया, किस किस को समझ में आ गया। Sahil spend 87.5% of his income, his income मतलब जो बेस रहता है वो ये होता है आठ यूनिट, और सात रुपये अगर खर्च कर देता है तो बचेगा कितना, एक रुपये। ठीक है, आप बोलोगे सर बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब क्या बोल रखा है, his income increases by eleven is to one by nine percent, मतलब एक बटे नौ बढ़ जाती है। आठ का एक बटे नौ निकालेंगे बहुत कैलकुलेशन हो जाएगी। तो क्या करें, इसको नौ का मल्टीपल बना लेते हैं, सब में नौ से मल्टीप्लाई कर दिया। आप बोलोगे सर बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। उस इनकम कितनी बढ़ गई, एक बटे नौ, और उसका एक्सपेंडिचर कितना बढ़ गया, एक बटे सात, मतलब एक्सपेंडिचर का एक बटे सात निकालना पड़ेगा, जो कि सात का मल्टीपल ऑलरेडी है, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। तो इसका एक बटे नौ कितना हो जाएगा, आप बोलो सर इसका एक बटे नौ हो जाएगा आठ रुपये, और इसका एक बटे सात कितना हो जाएगा, सात रुपये। ठीक है, सात रुपये नहीं नौ रुपये, एक बटे सात नौ रुपये हो जाएगा। उसकी इनकम बढ़ी आठ रुपये, उसका एक्सपेंडिचर बढ़ गया भैया नौ रुपये। ये तो बहुत दिक्कत की बात हो गई कि उसकी आय आठ रुपये बढ़ी, एक्सपेंडिचर नौ रुपये बढ़ा, मतलब मतलब उसने पुराने खर्चे में से एक रुपये कम कर दिया हुआ। आई बात समझ में? आप बोले हाँ सर, उसने पुराने जो खर्चा था उसमें से एक रुपये कम कर दिया होगा, पुराने खर्चे में से भी एक रुपये उसने कम कर दिया होगा, जब भी तो जाके उसकी एक्सपेंडिचर नौ रुपये हुई। ठीक है, अपन से क्या पूछा, उसकी वर्तमान बचत प्रतिशत क्या है, तो पहले वर्तमान की बचत निकालो। वर्तमान की बचत कितनी हो जाएगी, आप बोलो सर नौ रुपये थी, नौ में से एक खर्च कर, एक उसने है ना कम कर दिया, पहले नौ रुपये बचा रहा था, अब एक रुपये कम बचा रहा है तो कितने बचा रहा, आठ रुपये। ठीक है, और इनकम कितनी हो गई, पहले कितनी थी, नौ अट्ठे बहत्तर रुपये, आठ रुपये बढ़ गई तो कितनी हो गई, अस्सी। अस्सी में आठ रुपये बचा रहा, मतलब कितने बचा रहा, अस्सी बटे आठ Percentage में एक बटे दस परसेंट। ठीक है, अरे उसकी सेविंग नौ रुपये पहले थी, अब एक रुपये कम हो गई तो कितनी हो गई, आठ रुपये हो गई। और उसकी इनकम पहले बहत्तर रुपये थी, आठ रुपये बढ़ गई तो कितनी हो गई, अस्सी रुपये। वो कोई व्यक्ति अगर अस्सी रुपये में से आठ रुपये बचा रहा है तो कितने बचा रहा है, दस परसेंट बचत कर रहा है। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, Sonu saves fifteen percent of her income. देखो पंद्रह बीस डाटा आसान दिया है, सौ मान के ही कर लेंगे। तो इनकम बराबर क्या होता है, एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग, ठीक है। अब बोलो सर बिल्कुल ठीक है, इनकम को क्या मानेंगे, सौ रुपये। अब क्या बोल रहा है, Sonu saves पंद्रह परसेंट ऑफ हर इनकम, मतलब सौ का पंद्रह परसेंट पंद्रह रुपये सेव कर रहा है, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। हर इनकम इंक्रीजेज बाय बीस परसेंट, इसकी इनकम बीस रुपये बढ़ गई, सौ रुपये पे बीस रुपये बढ़ गई, ठीक है। And she still save same amount as before, मतलब उसकी सेविंग में एक रुपये की बड़े बढ़ोतरी नहीं हुई। अरे जितने रुपए पहले सेव कर रहा था उतने रुपए अभी सेव कर रहा है, मतलब सेविंग उसकी क्या है, जितनी पहले थी उतनी ही है, मतलब सेविंग एक रुपये भी नहीं बढ़ी। सेविंग क्या हुआ, एक रुपये भी नहीं बढ़ी। आप बोलोगे हाँ सर बिल्कुल ठीक है। या फिर ये बात बोलें कि उसकी इनकम बीस रुपये बढ़ गई, उसकी इनकम कितनी बढ़ी है, बीस रुपये, सेविंग एक रुपये भी नहीं बढ़ी, तो उसका खर्चा कितना बढ़ गया होगा। आप बोलो सर खर्चा भी बीस रुपये बढ़ा होगा, ठीक है। सौ रुपये में से पंद्रह खर्च कर रहा था, पचासी बचा रहा था, अब बीस रुपये उसकी सेविंग बढ़ गई। Percentage में पूछा कितनी बढ़ गई अपने से, तो बीस रुपये बढ़ गई कितने पे, पचासी पे। पाँच से काट लेंगे, पाँच चौको बीस, सत्रह पंजे पचासी। देखो एक बटे सत्रह क्या होता है, फाइव पॉइंट एट एट परसेंट या फाइव पॉइंट नाइन मान लो, ठीक है। तो इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे चार से, नौ चौको छत्तीस, पाँच चौको बीस और तीन तेईस, तेईस पॉइंट छः, तेईस पॉइंट छः, छः से ज़्यादा नहीं आएगा आंसर, कम ही आएगा, क्योंकि ये होता क्या है फाइव पॉइंट एट एट, तो इससे कम ही आंसर आएगा, ये होगा, इससे ज़्यादा आंसर ये नहीं हो सकता, ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ सड़सठ। A person can save पच्चीस percent of his income, his income बीस परसेंट, देखो पच्चीस बीस डाटा आसानी दिया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। सौ मान के कर लेंगे, इनकम बराबर एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग, ठीक है। आप बोलो सब बिल्कुल ठीक है। अब उसकी इनकम सौ रुपये, अगर पच्चीस रुपये सेव कर रहा है तो खर्च कितने कर रहा होगा, आप बोलो सर पचहत्तर रुपये। हिज इनकम इंक्रीजेज बाय बीस परसेंट, उसकी इनकम कितनी हो गई, बीस परसेंट बढ़ गई, मतलब बीस रुपये बढ़ गई। Still he save same amount as before, जितना पहले सेव कर रहा था उतना ही, मतलब सेविंग एक रुपये भी नहीं बढ़ी, तो उसकी बचत कितनी बढ़ी होगी, खर्चा बीस रुपये बढ़ गया होगा, ठीक है। आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है। तो खर्चा अगर बीस रुपये बढ़ा है, अपन से क्या पूछा, Percentage इंक्रीज, बीस बटे पचहत्तर, देखो पाँच चौको बीस, पंद्रह पॉइंट पचहत्तर, चार बटे पंद्रह कितना हो जाएगा, एक बटे पंद्रह क्या होता है, six is to two by three percent. चार बटे पंद्रह कितना हो जाएगा, छब्बीस सही दो बटे तीन परसेंट। चार छिंग चौबीस और चार दूनी आठ। ठीक है, आगे देखते हैं question number one sixty eight. A man से spend seventy percent of his income. देखो डाटा आसान से ही दिया, सौ मान के कर लेंगे। इनकम बराबर एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग। आदमी सत्तर परसेंट खर्च कर देता है, मतलब सौ रुपये अगर उनके इनकम है, सत्तर रुपये खर्च कर देता है, तीस रुपये बचा रहा होगा। ठीक है, उसकी इनकम बढ़ गई अट्ठाईस परसेंट, सौ रुपये पे अट्ठाईस परसेंट बढ़ गई मतलब अट्ठाईस रुपये बढ़ गई। और एक्सपेंडिचर रिमेन सेम, मतलब एक्सपेंडिचर एक रुपये भी नहीं बढ़ा, तो उसका पूरा पूरा पैसा क्या कर रहा होगा, वो खर्च कर रहा होगा। ठीक है, आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है। पहले तीस रुपये था, अट्ठाईस रुपये और बढ़ गया, तो सौ परसेंट से बड़ा आंसर तो होगा नहीं। अरे अगर तीस होता तो सौ परसेंट पहुंच जाता, तीस तो है नहीं है, तो सौ से कम होगा आंसर। कितना कम होगा, दो रुपये कम। इसका अगर अपन एक परसेंट भी निकालें, एक परसेंट भी क्या, अगर इसका दस परसेंट निकालें, दस परसेंट मतलब एक बटे दस क्या आ जाएगा, तीन रुपये, मतलब दस परसेंट। या फिर इसका पाँच परसेंट निकालो तो कितना आएगा, वन पॉइंट फाइव। पाँच परसेंट कितना हो जाएगा, अरे तीस का पाँच परसेंट देखो, जीरो से जीरो कट गए, पाँच तीन पंद्रह, one point five, one point five. ठीक है, आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है। तो इसका अगर वन पॉइंट फाइव कम कर देंगे तो कितना आ जाएगा, अट्ठाईस पॉइंट पाँच, मतलब पाँच परसेंट से क्या होगा, आंसर कम आएगा। पाँच परसेंट का मतलब हंड्रेड में से पाँच परसेंट अगर अपन ने कम किया तो कितना बचा, ninety five percent. Ninety five percent की वैल्यू क्या आ रही, अट्ठाईस पॉइंट पाँच। तो आंसर क्या हुआ, नाइन्टी फाइव परसेंट से कम हुआ, जो कि सी ऑप्शन है। अगर नाइन्टी फाइव परसेंट से ज़्यादा मतलब अट्ठाईस पॉइंट पाँच परसेंट से ज़्यादा होती है ये वैल्यू, तो अपन ये आंसर मार्क कर देते, लेकिन क्या है ये वैल्यू अट्ठाईस पॉइंट पाँच परसेंट से कम है, अट्ठाईस पॉइंट पाँच से कम है, तो आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 169, डाटा अलग दिया है तो इसको मानेंगे अपन रेशियो से। रमेश सेव्स छब्बीस सही दो बटे तीन परसेंट, छब्बीस सही दो बटे तीन परसेंट का मतलब क्या है, चार बटे पंद्रह, एक बटे पंद्रह छः सही दो बटे तीन, चार बटे पंद्रह छब्बीस सही दो बटे तीन। ठीक है, फॉर्मूला क्या है, इनकम बराबर क्या होता है, एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग।
रमेश क्या कर रहा है, छब्बीस से ही दो बटे तीन परसेंट सेव कर रहा है उसकी मंथली सैलरी का, मतलब पंद्रह यदि उसकी सैलरी है तो चार रुपये सेव कर रहा है, मतलब ग्यारह रुपये खर्च कर रहा है। यदि चार रुपये उसकी सैलरी है, मतलब पंद्रह रुपये सैलरी है तो चार रुपये बचत कर रहा है, ग्यारह रुपये खर्च कर रहा है। When his expenses are increased by बीस परसेंट, ग्यारह का बीस परसेंट कितना हो जाएगा आप बोलो सर, ग्यारह दूनी बाईस, दो पॉइंट दो रुपये बढ़ गए। He ables to save four point four zero eight zero per month his monthly salary. Monthly salary बतानी है। देखो अपन से बोला कि एक्सपेंसेस बढ़ गए, इनकम के बारे में कुछ नहीं बोला, तो इनकम जितनी थी पहले उतनी ही होगी। आप आप बोलो हाँ सर इनकम जितनी थी उतनी होगी, मतलब इनकम कितनी होगी पंद्रह रुपये, और एक्सपेंडिचर अगर दो पॉइंट दो रुपये बढ़ गया, दो पॉइंट दो रुपये बढ़ गया तो कितना हो गया, ग्यारह और दो तेरह पॉइंट दो रुपये। तो उसकी इनकम अब कितनी बची, उसकी सेविंग अब कितनी बची होगी, आप बोलो सर पंद्रह पॉइंट पंद्रह में से तेरह पॉइंट दो माइनस कर दें तो उसकी सेविंग आ जाएगी। तो ये कितनी आ जाएगी सेविंग, वन पॉइंट एट। ये बात समझ में आई क्या? देखो उसकी इनकम पहले थी पंद्रह रुपये, चार रुपये वो खर्च कर रहा था, ग्यारह रुपये बचा रहा था। फिर क्वेश्चन में अपन से बोला when is expenses are increase, मतलब उसके खर्चा बढ़ गए, कितने बढ़ गए, दो पॉइंट दो रुपये बढ़ गए। इनकम के बारे में कुछ नहीं बोला, मतलब इनकम जो पहले थी वही अभी होगी। खर्चा अगर दो पॉइंट दो बढ़ गए तो कितने हो गए, तेरह पॉइंट दो रुपये। अगर खर्चा तेरह पॉइंट दो रुपये, इनकम पंद्रह रुपये, तो बचत अब कितनी कर रहा होगा वो, वन पॉइंट एट रुपये। देखो क्या बोला है अपन से कि ही एबल्स टू सेव चार हज़ार अस्सी पर मंथ, चार हज़ार अस्सी रुपये पर मंथ सेव कर रहा है। उसकी बचत अभी कितनी है बची, आप बोलो सर वन पॉइंट एट बची। अगर वन पॉइंट एट उसकी बचत बची, मतलब चार हज़ार अस्सी की वैल्यू वन पॉइंट एट है, ठीक है। इसको क्या करना है, अपन से पूछा क्या, मंथली सैलरी पूछी। मंथली सैलरी मतलब पंद्रह यूनिट की वैल्यू अपन को निकालनी है। वन पॉइंट एट यूनिट की वैल्यू ये आ गई, पंद्रह की निकालनी तो एक काम करते हैं छः से काट लो इसको, छः से ये कितना बचेगा पॉइंट थ्री, पहले तो पॉइंट हटाओ एक जीरो लगाओ, ठीक है। तो ये कितना बचा, छः से इसको काटा तीन बचा, छः से इसको काटेंगे छः छिंग छत्तीस बचेगा चार, छः अट्ठे अड़तालीस, ये आ गई तीन की वैल्यू। पंद्रह यूनिट की निकालनी है, पाँच से मल्टीप्लाई कर दो, पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे कितना आ जाएगा, पंद्रह यूनिट बराबर, अरे पाँच से मल्टीप्लाई करने का मतलब इसका आधा, और एक जीरो बढ़ा दो, आधा करके एक जीरो बढ़ा दो, आंसर हो जाएगा, ठीक है। किसी भी नंबर में पाँच से मल्टीप्लाई करने का मतलब क्या रहता है, जैसे अड़सठ सौ है, इसमें पाँच से मल्टीप्लाई करना है तो आप पाँच से मत करो मल्टीप्लाई, आप करो दस से मल्टीप्लाई और दो से डिवाइड, मतलब दो से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये होगा कि इसको आधा करके एक जीरो बढ़ा दो, ठीक है।
बिल्कुल ठीक है। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 170 क्या बोल रहा है, a person saves thirty three is to one by three percent of his income. Formula है इनकम बराबर एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग। तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट का मतलब क्या है, एक बटे तीन। यदि उसकी इनकम तीन रुपये है तो एक रुपये बचत कर रहा है, तो खर्चा कितने कर रहा है, दो रुपये। अब उसकी सेविंग बढ़ गई बाईस परसेंट, बाईस परसेंट निकालना तो एक काम करो, एक दो दो जीरो चिपका दो। सेविंग बाईस परसेंट बढ़ गई मतलब बाईस रुपये बढ़ गई, सौ का बाईस परसेंट बाईस हो जाएगा, ठीक है। एंड एक्सपेंडिचर इंक्रीजेज बाय दस परसेंट, दो सौ का दस परसेंट कितना हो जाएगा, बीस रुपये। तो इसकी इनकम कितनी बड़ी होगी आप बोलोगे सर बयालीस रुपये बड़ी होगी। अपन से क्या पूछा है, उसकी आय में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई। देखो तीन सौ का दस परसेंट कितना आ जाएगा, तीस। तीन सौ का बीस परसेंट निकालेंगे तो साठ हो जाएगा। तीन सौ का दस परसेंट तीस, बीस परसेंट साठ, मतलब बीस से ज़्यादा तो आंसर होगा नहीं, बीस से कम ही होगा। पंद्रह परसेंट कितना हो जाएगा आप बोलो सर, पंद्रह तीन पैंतालीस, पैंतालीस से कम होगा मतलब पंद्रह परसेंट से कम आंसर होगा। एक ही ऑप्शन है ये आंसर, और कोई सा आंसर हो नहीं सकता। अरे तीन सौ का पंद्रह परसेंट कितना होता है, पैंतालीस, आ गया पैंतालीस, ठीक है। और पंद्रह परसेंट से भी कम, बयालीस बढ़ी है ना, तो पंद्रह परसेंट से भी कम आंसर आएगा चौदह परसेंट, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। क्वेश्चन नंबर 171 है अपने सामने, इसमें क्या दिया, the saving of Surabhi is 16% of her expenditure, if her income increases by 35% and expenditure increases by 38% then by what percent her saving increases और डिक्रीजेज। देखो इस क्वेश्चन में 38%, 35%, 16% अलग अलग डाटा दिया है। इसको अगर अपन 100 मान के करेंगे तो कैलकुलेशन हो जाएगी, रेशियो से निकालेंगे तो भी कैलकुलेशन हो जाएगी। या 100 मान के अपन अगर मान लो करना चाहें तो इनकम बराबर क्या होता है, एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग। अपन को क्या दिया, 16% ऑफ हर एक्सपेंडिचर, मतलब एक्सपेंडिचर को 100 मानना पड़ेगा, तो सेविंग कितनी आ जाएगी 16, तो इनकम कितनी हो गई 116। अब इनकम बढ़ी है 35%, 116 का 35% निकालना पड़ेगा, 100 का 38% निकालना तो आसान हो जाएगा, ठीक है। ये 38, यहाँ से इसका 35% निकालना पड़ेगा, फिर उसमें से एक्सपेंडिचर माइनस करेंगे सेविंग आएगी, और फिर सेविंग का Percentage निकालना पड़ेगा, तो थोड़ी बहुत कैलकुलेशन बढ़ जाएगी इसमें। तो इस तरीके को क्वेश्चन को करेंगे अपन किससे, डेविएशन मेथड से। तो इसके लिए अपन सीखते हैं डेविएशन मेथड क्या होती है। देखिए डेविएशन, डेविएशन को हिंदी में क्या बोलते हैं, डेविएशन को हिंदी में क्या बोलते हैं? डेविएशन को हिंदी में बोलते हैं विचलन। क्या बोलते हैं? विचलन। लेकिन आप विचलन से अच्छा डेविएशन याद रखो, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट मेथड है, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, पूरे अर्थमेटिक में इसका कई जगह यूज़ होगा, ठीक है। इसका यूज़ करते क्यों है? इसका यूज़ होता है ओवरऑल चेंज निकालने के लिए। क्या निकालने के लिए? ओवरऑल चेंज निकालने के लिए। ओवरऑल चेंज का मतलब क्या है, एक एग्जांपल से समझते हैं। जैसे इनकम एक्सपेंडिचर का ही एग्जांपल ले लें कि आपको एक्सपेंडिचर में चेंज दिया है, सेविंग में चेंज दिया है, और अपन को पता है एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग क्या होती है, इनकम, ठीक है। अब बोलो सर बिल्कुल ठीक है। तो अगर एक्सपेंडिचर में चेंज दिया है, सेविंग में चेंज दिया है, और आपसे पूछा है इनकम में चेंज, इनकम में चेंज पूछा है, तो यहाँ आप डेविएशन का यूज़ कर सकते हो, क्योंकि इसका मतलब क्या हो जाएगा, ओवरऑल चेंज निकालो, ठीक है। एक और एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे मान लो आप शॉपिंग करने गए, ठीक है, शॉपिंग करने गए किसकी, राइस की, चावल की और शुगर की, चीनी की, ठीक है, दोनों की शॉपिंग करने गए आप। राइस की महंगाई बढ़ गई पच्चीस परसेंट, शक्कर की महंगाई बढ़ गई तीस परसेंट। आपसे पूछा जाए ओवरऑल महंगाई बताओ कितनी बढ़ गई, तो यहाँ आप डेविएशन का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। आप बोलो सब बिल्कुल ठीक है। एक और एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे एवरेज में मान लेते हैं, एवरेज में दिया हो कि एक क्लास में ए बी सी डी चार क्लासेस हैं, चार क्लासों में स्टूडेंट की संख्या दे दी, इसमें दो तीन चार पाँच स्टूडेंट है, ये क्या हो गया number of student, number of student, ठीक है। इनका एवरेज दे दिया, एवरेज मार्क्स दे दिए कितने, जैसे इसको मिले दस, इसको बीस, इसको तीस, इसको चालीस। आपसे पूछ लिया जाए ओवरऑल एवरेज बताओ, मतलब पूरे स्कूल का एवरेज बताओ, तो यहाँ आप डेविएशन का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। आप बोलो सब बिल्कुल ठीक है। और कहाँ यूज़ कर सकते हो, जैसे प्रॉफिट एंड लॉस में बताऊँ मैं, अगर प्रॉफिट एंड लॉस का एग्जांपल लें, जैसे एक आर्टिकल है, एक आर्टिकल ए है, एक आर्टिकल बी है। आर्टिकल ए की कीमत बढ़ गई पच्चीस परसेंट, आर्टिकल बी की कीमत बढ़ गई तीस परसेंट, ओवरऑल कीमत बताओ। ये तो वो राइस पल्स वाला एग्जांपल ही हो गया। या बोल सकते हैं अपन एक आर्टिकल पे पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, एक आर्टिकल पे तीस परसेंट का लॉस हो रहा है, ओवरऑल चेंज बताओ, तो यहाँ भी अपन यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। मतलब इसका यूज़ लगभग लगभग सभी पूरे अर्थमेटिक में हर जगह होगा। अब होता क्या है वो समझते हैं। जैसे एक एग्जांपल समझें अपन, छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं कि आप राइस और शुगर लेने गए, ठीक है। आप बोलो सब बिल्कुल ठीक है, राइस और शुगर लेने जाते ही रहते हैं। राइस की कीमत मान लो कितनी, नाइन्टी सिक्स रुपीज़ चल रही है और शुगर की कीमत एट्टी फोर रुपीज़ पर के जी चल रही है। ठीक है, ये क्या हो गया प्राइस। ठीक है, अब सरकार ने महंगाई बढ़ा दी, राइस की कीमत बढ़ा दी बीस परसेंट और शुगर की कीमत बढ़ा दी पच्चीस परसेंट। ठीक है, बोलो सर ठीक है, सरकार बढ़ा सकती है कीमत। आपसे पूछा जाए कि ओवरऑल बताओ कितनी महंगाई बढ़ गई, तो कैसे निकालेंगे? देखो इसको करने का एक तो देसी तरीका, क्या देसी तरीका बेसिक, कि देखो नाइन्टी सिक्स के बीस परसेंट बढ़ गई, राइस पे कीमत कितनी बढ़ गई? आप बोलो सर नाइन्टी सिक्स रुपये थी, बीस परसेंट और बढ़ गई, प्लस चौरासी पे पच्चीस परसेंट बढ़ गई। ठीक है, और पहले कीमत कितनी थी? नाइन्टी सिक्स प्लस चौरासी। ये तो हो गया सबसे बेसिक तरीका। किसी भी कीमत में चेंज अपन कैसे निकालते हैं? ओरिजिनल से कंपेयर करते हैं। ओरिजिनल कितनी है? ओरिजिनल है नाइन्टी सिक्स प्लस एट्टी फोर। Change कितने का आया? नाइन्टी सिक्स पे बीस परसेंट का और चौरासी पे पच्चीस परसेंट का। ये अपन चेंज निकालते हैं। अरे बचपन से अभी तो करते तो आ रहे हैं। जैसे पहले सिंगल का निकालते थे कि छियानवे है, छियानवे की बीस परसेंट बढ़ गई। ठीक है, जब बीस परसेंट बढ़ गई, नहीं छियानवे से सौ हो गई, तो कैसे निकालते थे? आप बोलते थे सर देखो चार बढ़ गई कितने पे? नाइन्टी सिक्स पे, तो ये आ जाएगा क्या? Percentage चेंज। ठीक है, इंटू हंड्रेड परसेंट कर देते तो Percentage चेंज आ जाता था। तो वही तो अपन ने किया, ये ऊपर लिखा है चेंज, देखो चेंज कितना हुआ है नाइन्टी सिक्स पे बीस परसेंट और चौरासी से पच्चीस परसेंट, और ये क्या है? बेस वैल्यू जो पहले थी, इनिशियल वैल्यू। ठीक है, आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है, ये हो गया अपना बेसिक तरीका जो अपन अभी तक करते आ रहे थे। अब क्या करेंगे, अगर अपन ध्यान से देखें तो देखो छियानवे को लिख सकते हैं अपन बारह अट्ठे छियानवे, और इसको लिख सकते हैं बारह सत्ते चौरासी, छियानवे को लिख सकते हैं बारह अट्ठे छियानवे, इसको लिख सकते हैं बारह सत्ते चौरासी। लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते? आप बोलो सर लिख सकते हैं। पूरे में देखो बारह कॉमन आके कट रहा है, बारह कॉमन आके कट रहा है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब देखो यहाँ अगर अपन इनिशियली भी रेशियो ले लेते तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पहला कॉन्सेप्ट कि जो बेस वैल्यू रहती है उसका रेशो आप ले सकते हो, जैसे छियानवे बारह से कट जाएगा बारह अट्ठे छियानवे, बारह सत्ते चौरासी, तो जो बेस वैल्यू है उसका आप रेशो ले सकते हो। ठीक है, रेशो ले सकते हो तो ये हो जाएगा। अब अब इसको अपन कैसे करेंगे? आप बोलो सर देखो आठ पे बीस परसेंट बढ़ी है, प्लस सात पे पच्चीस परसेंट बढ़ी है, बटे आठ प्लस सात। अगर देखो डाटा आसान है तो इस तरीके से कर सकते हैं अपन। इसको क्या बोलते हैं? वेटेड एवरेज।
वेटेड एवरेज, ठीक है, इसको बोलते हैं वेटेड एवरेज मेथड। अगर डाटा आसान हो तो अपन इस तरीके से कर सकते हैं, और अगर डाटा कठिन हो तो डाटा कठिन हो तो फिर अपन करेंगे डेविएशन, जो अपन सीख रहे हैं। तो देखो डेविएशन कहाँ से आएगा, इसी मेथड से डेविएशन निकल के आता है। कैसे, देखो यहाँ बीस परसेंट चेंज हुआ है, यहाँ पच्चीस परसेंट चेंज हुआ है, ठीक है। अगर इस पच्चीस को अपन क्या लिख सकते हैं, बीस प्लस पच्चीस, ठीक है। आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है, इसको लिख लिया अपन ने बीस पच्चीस, तो ये देखो यहाँ भी बीस परसेंट है, यहाँ भी बीस परसेंट है, बीस इंटू आठ, बीस इंटू सात, तो बीस कॉमन आ जाएगा बीस परसेंट का हो जाएगा आठ प्लस सात प्लस इस पच्चीस का साथ में मल्टीप्लाई होगा कितना हो जाएगा पच्चीस इंटू सात, और बटे में क्या है एट प्लस सात, जो कि आठ प्लस सात क्या हो जाएगा पंद्रह, और ये भी आठ प्लस सात क्या हो जाएगा पंद्रह, ठीक है। आप बोलो सब बिल्कुल ठीक है, दोनों को अलग अलग कर दो तो ये क्या हो जाएगा बीस, पंद्रह से पंद्रह कट जाएगा, बीस परसेंट प्लस पच्चीस सात इंटू पच्चीस परसेंट बटे पंद्रह, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो डेविएशन उस मेथड का नाम है जिससे अपन इस स्टेप पे डायरेक्ट पहुंच सकते हैं, इतना सब कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अपन को, उसी को बोलते हैं डेविएशन। अब पहुंच कैसे सकते हैं उसी को, देखो अपन ने क्या किया था, इस पच्चीस को बीस प्लस पच्चीस लिखा था, उधर जाके उधर जा जाके ना अपन यहीं लिख लेते बीस प्लस पच्चीस, तो क्या दिक्कत होती। आप बोलते सर कोई दिक्कत नहीं है, बीस परसेंट प्लस पाँच परसेंट लिख सकते हैं, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अब देखो बीस परसेंट इसमें भी चेंज आ रहा है, बीस परसेंट इसमें भी चेंज आ रहा है, तो ओवरऑल बीस परसेंट चेंज आएगा, ठीक है। प्लस कितना चेंज आ रहा है, इसमें एक्स्ट्रा आ रहा है पाँच परसेंट, किस पे एक्स्ट्रा आ रहा है सात पे, तो इंटू सात कर देंगे, इन दोनों क्या कर देंगे इंटू, तो पाँच इंटू सात परसेंट, ये पाँच आएगा ना, अपन ने उसको क्या लिखा था बीस प्लस पाँच लिखा था, शायद मैंने उसकी जगह बीस प्लस पच्चीस कर दिया था, गलती हो गई थी, बीस प्लस पाँच आएगा है ना, तो ये पाँच आएगा। और ओवरऑल इन दोनों के सम से डिवाइड कर दो पंद्रह, इसी स्टेप पे पहुंच गए, पहुंच गए। आप बोलो हाँ सर बिल्कुल ठीक है पहुंच गए, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगा अपना ओवरऑल चेंज आ जाएगा। एक और एग्जांपल समझते हैं, जैसे मान लो इनकम आपको एक्सपेंडिचर और सेविंग का रेशियो दे रखा है, ठीक है, एक्सपेंडिचर और सेविंग का रेशियो दे रखा है कितना, दो रेशियो तीन, ठीक है। आपसे पूछ लिया इनकम में चेंज बताओ, क्या पूछ लिया आपसे, इनकम में चेंज बताओ। एक्सपेंडिचर बढ़ा है बीस परसेंट, सेविंग बढ़ी है तीस परसेंट, तो ओवरऑल कैसे निकालेंगे, देसी तरीका, देसी तरीका क्या है, बीस इंटू दो मतलब दो इंटू बीस परसेंट प्लस तीन इंटू तीस परसेंट बटे तीन प्लस दो पाँच। ठीक है, इसको सॉल्व करके निकाल लेंगे। और वेटेड एवरेज डेविएशन में क्या करेंगे, देखो इस तीस को लिखेंगे बीस प्लस दस, ठीक है, ये हो जाएगा बीस इंटू तीन, तीस, बीस इंटू दो, बीस इंटू तीन, बीस इंटू दो, बीस कॉमन आ जाएगा, तीन प्लस दो पाँच इंटू बीस परसेंट प्लस दस इंटू तीन, तो तीन इंटू दस परसेंट बटे क्या है, पाँच को अलग अलग बांट देंगे, पाँच से पाँच कट जाएगा, क्या आ जाएगा बीस परसेंट प्लस तीन इंटू दस परसेंट बटे पाँच। ठीक है, अब बोलो सब बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसको अपन डायरेक्ट कैसे लिख सकते हैं, इसको यहीं लिख लो क्या, बीस प्लस तीस, बीस प्लस तीस नहीं बीस प्लस दस, क्या लिख लो बीस प्लस दस। तो देखो ओवरऑल इसमें भी बीस परसेंट का चेंज आ रहा है, इसमें भी बीस परसेंट का चेंज आ रहा है, तो बीस लिख लिया। प्लस दस किस पे आ रहा है, तीन पे, तो दस इंटू तीन बटे इन दोनों का सम पाँच। पहुंच गए इसी स्टेप पे। आप बोलोगे हाँ सर बिल्कुल पहुंच गए इसी स्टेप पे। ठीक है, अब किसी के दिमाग में आ रहा होगा, किसी के दिमाग में आ रहा होगा, उससे पहले एक और एग्जांपल लेते हैं कि डायरेक्ट अपन कैसे करेंगे। अब अभी मैंने दो बार आपको बता दिया बेसिक से। अब मान लो इधर कितने का चेंज हो रहा है, पच्चीस परसेंट का, इधर कितने का चेंज हो रहा है, अट्ठाईस परसेंट का। ठीक है, अभी तक तो अपन क्या मान रहे थे, पच्चीस परसेंट, इसको क्या लिख लिया था, पच्चीस प्लस अट्ठाईस, पच्चीस प्लस तीन। ठीक है, पच्चीस प्लस तीन कितने का चेंज आ रहा है, तीन इंटू तीन बटे पाँच। ठीक है, आप बोलो सब बिल्कुल ठीक है। अगर इस पच्चीस की जगह आपको और कुछ मानना हो, जैसे ये अट्ठाईस था, तो इसको भी तो लिख सकते हैं अपन अट्ठाईस माइनस तीन, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं है। तो अट्ठाईस इधर से चेंज आ जाएगा, ये तीन परसेंट कम है तो माइनस तीन इंटू इस ऊपर वाले में दो बटे दोनों का सम पाँच। ठीक है, आप बोलो सब बिल्कुल ठीक है। तीसरा तरीका, आप इन दोनों के बीच में कोई भी नंबर मान लेते, ये क्या था पच्चीस, ये अट्ठाईस, इन दोनों के बीच में वही है, मुझे तो मन कर रहा है कि मैं तो सत्ताईस मानूंगा। ठीक है, तो सत्ताईस से फिर क्या करना पड़ेगा, इनको कंपेयर करना पड़ेगा। ये सत्ताईस से एक ज़्यादा है, ये सत्ताईस से दो कम है, एक ज़्यादा है किस पे, तीन पे, तो प्लस वन इंटू थ्री दो कम है किस पे, दो पे, माइनस टू इंटू टू और डिवाइड बाय तीन और दो पाँच, ओवरऑल Percentage. ठीक है, ये तीनों तरीके से कर सकते हैं अपन, तीनों तरीके से आंसर सेम ही आएगा, ये अपन चेक कर लेते हैं। देखो तीन तिरका नौ बटे पाँच, नौ बटे पाँच का मतलब कितना हो जाएगा, नौ दूनी अठारह, वन पॉइंट एट, पच्चीस और एक छब्बीस पॉइंट आठ आ रहा है। ठीक है, आप बोलोगे सर बिल्कुल ठीक है। यहाँ से देखो कितना आएगा, तीन दूनी छः बटे पाँच, तो पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, वन पॉइंट टू अट्ठाईस में से माइनस करेंगे तो कितना आएगा, अट्ठाईस में से वन पॉइंट टू माइनस करेंगे तो क्या आएगा, आप बोलोगे सर छब्बीस पॉइंट एट। ठीक है, इसको देखो ये कितना आ रहा है, तीन माइनस चार माइनस वन बाय फाइव, और वन बाय फाइव का मतलब कितना हो जाएगा, पॉइंट टू। सत्ताईस में से पॉइंट टू माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, छब्बीस पॉइंट एट। तीनों तरीके से आंसर सेम आ रहा है, आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है। अब अपन एक क्वेश्चन करके देखते हैं जो अपन ने अभी किया था, ये वाला किया था। देखो इसमें क्या दिया अपन को, person saves thirty three is to one by three percent of his income, मतलब उसकी इनकम अगर तीन है तो वो एक रुपये की बचत कर रहा है। तो एक्सपेंडिचर और सेविंग निकाल सकते हैं, एक रुपये की बचत कर रहा है, दो रुपये खर्च कर रहा है। ये क्या आ गया एक्सपेंडिचर और सेविंग का रेशो। सेविंग इंक्रीजेज बाय बाईस परसेंट, सेविंग कितनी बढ़ गई, बाईस परसेंट बढ़ गई। एक्सपेंडिचर इंक्रीजेज बाय दस परसेंट, एक्सपेंडिचर कितना बढ़ गया, दस परसेंट बढ़ गया। अपन से पूछा percentage increase in his income, percentage increase बताना इनकम में, तो अपन मान सकते हैं कुछ भी, जैसे मेरा मन कर रहा है कि मैं दस परसेंट मानूँ। ठीक है, आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है। दस से इसको कंपेयर करेंगे कितना चेंज है, जीरो का, इसमें कितना ज़्यादा है, आप बोलोगे सर देखो मैंने माना दस परसेंट इनकम बढ़ी है, रहेगी इन दोनों के बीच में ही, इससे कंपेयर करेंगे ये कितनी है, तो आप बोलोगे सर दोनों का चेंज जीरो है। ये दस से बारह ज़्यादा है, कितनी ज़्यादा है, बारह ज़्यादा है, कितने पे, एक पे, बारह इंटू एक बटे क्या आ जाएगा, दो और एक तीन, कितना आ जाएगा, तीन से कट जाएगा चार बार में, दस और चार चौदह परसेंट, चौदह परसेंट ही आंसर आ रहा था। ठीक है, आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है। किसी का दिमाग चला, वो कहने लगा भाई दस नहीं मैं तो बाईस मानूंगा, तो बाईस मान लो। ठीक है, बाईस से कंपेयर करना पड़ेगा, इसमें चेंज कितने का है, जीरो का, ये बाईस से कितना कम है, आप बोलो सर बारह कम है, कितने पे, दो पे, तो माइनस बारह इंटू दो बटे तीन, तीन से कट जाएगा ये चार बार में, चार दूनी आठ, बाईस में से आठ कम करेंगे क्या आ जाएगा, चौदह परसेंट। कोई एक और भाई आया, उसने कहा भैया एक काम करो, मैं तो ना बाईस मान रहा ना दस मान रहा, मैं तो पंद्रह मानूंगा। उसने पंद्रह मान लिया, पंद्रह से कंपेयर करो, पंद्रह से कंपेयर करेंगे कितना कम है, आप बोलो सर ये पाँच कम है, ये सात ज़्यादा है, पाँच कम है किस पे, दो पे, तो माइनस पाँच इंटू दो ठीक है, और ये सात एक पे तो इंटू सात इंटू एक बटे क्या आ जाएगा, बटे तीन आ जाएगा। तो देखो पाँच दूनी दस, दस में से सात घटाएंगे तीन, वो भी आएगा माइनस का, माइनस का तीन बटे तीन क्या हो जाएगा, माइनस का एक, पंद्रह माइनस एक चौदह, यहाँ से भी चौदह आ रहा है। तो देख रहे हैं आप इस क्वेश्चन को कितने आसानी से कर सकते हैं। ठीक है, अब क्वेश्चन क्या होगा, कई बार अभी तक अपन क्या निकाल रहे थे, ओवरऑल चेंज निकाल रहे थे। मान लो कि आपको ओवरऑल चेंज दे रखा हो, ओवरऑल चेंज दे रखा हो, जैसे आप खरीदने गए राइस और शुगर खरीदने गए, ठीक है, राइस की कीमत कितनी थी, रेशो ही ले लेते हैं क्योंकि रेशो निकालना ही है। रेशो जैसे है आठ रेशो सात, ठीक है, इसकी कीमत बढ़ी पच्चीस परसेंट और आपको बता दिया कि पूरी महंगाई बढ़ी है पैंतीस परसेंट, बताओ इसकी कीमत कितनी बढ़ी होगी। आपसे बोला कि राइस की कीमत बढ़ी है पच्चीस परसेंट और पूरी महंगाई बढ़ी है पैंतीस परसेंट, आप बताओ शुगर की कीमत कितनी बढ़ी होगी। ठीक है, ये क्वेश्चन हो सकता है। या फिर इसी का एक और भाई बोलूँ मैं कि आपको दे दिया हो ये एक्सपेंडिचर, ये सेविंग, एक्सपेंडिचर बता दिया पच्चीस परसेंट और आपको बता दिया इनकम पैंतीस परसेंट बढ़ी है, आपसे पूछ लिया सेविंग बताओ। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो इसको कैसे करेंगे, पहले बेसिक जान लेते हैं। देखो ये एक्स माना अपन ने, ये ओवरऑल चेंज अपन बेसिक से कैसे निकाल रहे थे, आप बोल रहे थे सर देखो पच्चीस इंटू आठ किया था, पच्चीस परसेंट इंटू आठ प्लस एक्स इंटू सात एक्स परसेंट है ना, बटे आठ प्लस सात पंद्रह बराबर क्या आ रहा था, ओवरऑल चेंज जो कि पैंतीस परसेंट दिया है। ठीक है, अब बोलो सर बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। इसको इधर मल्टीप्लाई करो, अपन इससे क्या कर रहे हैं, बेसिक से वो स्टेप पे पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं कि डायरेक्ट निकाल सकें। जैसे पैंतीस परसेंट मल्टीप्लाई बाय क्या हो जाएगा पंद्रह, माइनस क्या हो जाएगा पच्चीस इंटू सात इंटू आठ, और बटे क्या आ जाएगा सात, बराबर क्या आ गया एक्स परसेंट। ठीक है, एक्स परसेंट ही निकालना, तो ये क्या आ रहा है, ठीक है, आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है। इस पच्चीस को अपन लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, पैंतीस माइनस दस। आप बोलो सर लिख दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, पच्चीस को लिख सकते हैं पैंतीस माइनस दस। तो देखो ये पैंतीस इंटू पंद्रह है और ये क्या है पैंतीस इंटू आठ है, लेकिन माइनस का है, तो पैंतीस तो कॉमन आ ही जाएगा, पैंतीस परसेंट। पंद्रह माइनस आठ करेंगे क्या बचेगा सात, पैंतीस इंटू सात माइनस क्या आएगा, माइनस माइनस प्लस का दस हो जाएगा, इंटू आठ बटे सात इससे भी कर देंगे, बटे सात इससे भी कर देंगे, तो ये सात से सात कट गया, क्या आ गया पैंतीस प्लस दस इंटू आठ बटे सात बराबर एक्स परसेंट। अब इसी चीज़ को डायरेक्ट लिखने की कोशिश करते हैं। डायरेक्ट कैसे लिखेंगे, देखो ओवरऑल चेंज दे रखा है अपन को क्या, पैंतीस परसेंट ओवरऑल चेंज दे रखा है पैंतीस परसेंट, इसका मतलब क्या है, ओवरऑल चेंज दे रखा है अपन को कितना, पैंतीस परसेंट। आप बोलो हाँ सर, मतलब इसमें भी पैंतीस परसेंट का चेंज होना चाहिए था, इसमें भी पैंतीस परसेंट का चेंज होना चाहिए था, तब जाके अपना चेंज क्या हो जाता। अगर इसमें भी पैंतीस परसेंट का चेंज होता, इसमें भी पैंतीस परसेंट का चेंज होता, तो ओवरऑल चेंज अपना पैंतीस परसेंट आ जाता, ठीक है। लेकिन ना इसमें पैंतीस परसेंट का चेंज हुआ, इसमें कितना कम हुआ पैंतीस से, आप बोलो सर पैंतीस से दस परसेंट कम चेंज हुआ है। इसमें भी कितने का होना चाहिए था, पैंतीस परसेंट का चेंज होना चाहिए था, लेकिन यहाँ दस परसेंट कम हुआ है, कितने पे, आठ पे। तो यहाँ इसको बैलेंस करने के लिए एक्स्ट्रा होना पड़ेगा, ये माइनस है तो यहाँ लेंगे प्लस, प्लस दस इंटू आठ, और डिवाइड किससे करेंगे, देखो इसकी वैल्यू निकाल रहा है ना, तो इससे डिवाइड करेंगे, अगर इसकी निकालते तो इससे डिवाइड कर देते, और ओवरऑल निकालते दोनों के सम से डिवाइड कर देते, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। ये आ गया अपना डेविएशन, इसी स्टेप पे पहुंच गए, ठीक है। इसका एक एग्जांपल लेते हैं अपन, जो ये क्वेश्चन है ये कर रहे थे अपन, जिसको छोड़ा था, अब इसको कर सकते हैं अपन। अब इस क्वेश्चन को करके देखते हैं जो अपन ने छोड़ा था। देखो क्या बोल रहा है question, the saving of Surabhi sixteen percent of her expenditure. Saving of Surabhi क्या है, एक्सपेंडिचर का सोलह परसेंट है, सोलह परसेंट का मतलब चार बटे पच्चीस, तो एक्सपेंडिचर और सेविंग का रेशियो आ गया। एक्सपेंडिचर और सेविंग का रेशियो क्या आ गया, अगर एक्सपेंडिचर पच्चीस है तो सेविंग कितनी है, चार है, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अपन से बोला if her income increases, income मतलब ओवरऑल चेंज दिया अपन को पैंतीस परसेंट का, ठीक है, और क्या दिया है, एक्सपेंडिचर थर्टी एट परसेंट बढ़ गया, तो सेविंग में बताना है। देखो सेविंग पैंतीस परसेंट अगर इनकम बढ़ी है तो पैंतीस परसेंट सेविंग बढ़ेगी बढ़ेगी। ये पैंतीस परसेंट से कितना ज़्यादा बढ़ी है आप बोलोगे सर तीन ज़्यादा बढ़ी है, तो ये पैंतीस परसेंट से कम होगी, कितनी कम होगी, पच्चीस इंटू तीन कम होगी, पच्चीस इंटू तीन पचहत्तर, और डिवाइड किससे करना है, सेविंग से चार, पचहत्तर बटे चार कितना हो जाएगा, देखो अठारह चौक को बहत्तर बचेगा तीन, तीन मतलब सात चौको अट्ठाईस, पाँच, अठारह पॉइंट पचहत्तर। पैंतीस परसेंट में से अठारह पॉइंट पचहत्तर माइनस कर देंगे तो कितना बचेगा, सोलह पॉइंट दो पाँच, सोलह पॉइंट दो पाँच परसेंट की इंक्रीज हुई है। ठीक है, आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, तो अपन ने देखो ये भी देख लिया, रिवर्स भी देख लिया। अब क्वेश्चन करते हैं अपन इस पर बेस्ड बहुत सारे। ठीक है, जैसे क्वेश्चन है ए सेव्स पैंतीस percent of income if his income increased by twenty point one. देखो Percentage कितने खतरनाक दी है। ए सेव्स क्या कर रहा है, पैंतीस परसेंट इसकी इनकम का सेव कर रहा है। पैंतीस परसेंट का मतलब सात बटे बीस, इनकम अगर बीस रुपये है तो सात रुपये सेव कर रहा है, सेविंग कितनी है सात, तो एक्सपेंडिचर कितना होगा आप बोलोगे सर तेरह रुपये, तेरह और सात बीस। ठीक है, ये रेशियो आ गया। इनकम कितनी बढ़ गई, बीस पॉइंट एक बढ़ गई, मतलब ओवरऑल दिया अपन को चेंज ट्वेंटी पॉइंट वन परसेंट का। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। हर एक्सपेंडिचर इंक्रीज बाय पच्चीस परसेंट, एक्सपेंडिचर में चेंज दिया पच्चीस percent. What percent does saving increase और डिक्रीज, सेविंग में डिक्रीज इंक्रीज बताना है। देखो ये बीस पॉइंट एक बढ़ी है तो ये भी बीस पॉइंट एक बढ़ेगी ही बढ़ेगी। अगर ये बीस पॉइंट एक बढ़ी है तो बीस पॉइंट एक दोनों को बढ़ना पड़ेगा, तो बीस पॉइंट एक तो आएगा ही आएगा, प्लस प्लस कितना आ जाएगा, देखो ये एक्स्ट्रा बढ़ी है, कितनी एक्स्ट्रा बढ़ी है आप बोलो सर ये चार पॉइंट नौ एक्स्ट्रा बढ़ी है। अगर ये चार पॉइंट नौ एक्स्ट्रा बढ़ी है तो इसको कम बढ़ना पड़ेगा, चार पॉइंट नौ मल्टीप्लाई बाय तेरह बटे क्या आएगा, बटे ये सात, सात से एक कट जाएगा, सात सात उनचास पॉइंट सात, तेरह सत्ते इक्यानवे, नाइन्टी वन, एक के बाद पॉइंट। तो इसमें से माइनस कर देंगे कितना बचेगा, पॉइंट वन से पॉइंट वन कट ही जाएगा, और बीस में से नौ माइनस करेंगे क्या बचेगा, ग्यारह। ग्यारह परसेंट क्या हुआ, प्लस का साइन पॉजिटिव आ रहा है मतलब इंक्रीज, इंक्रीज ग्यारह परसेंट। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ तिहत्तर है अपने सामने। देखो इसमें क्या बोल रहा है, the income of Anil is पैंतालीस हजार, he saves sixteen percent of his income, if his income decreases by five percent then the expenditure and the expenditure decrease by two percent then his saving decreases by. देखो इसमें क्या हुआ है कि अपन से इनकम का डाटा दिया है और अपन से सेविंग का डाटा ही पूछा है, Percentage में बात नहीं कर रहा। अगर Percentage में पूछा होता तो अपन डेविएशन लगाते, लेकिन Percentage में नहीं पूछा तो अपन क्या करेंगे, इसको सौ मान के ही करेंगे। इनकम बराबर क्या होता है, एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग। इनकम को अगर अपन सौ रुपये माने तो क्या बोल रखा है, सोलह रुपये सेव करता है। अगर सोलह रुपये सेव कर रहा है तो खर्च कितने कर रहा होगा, चौरासी रुपये।
अब क्या हुआ, इनकम पाँच परसेंट डिक्रीज हो गई, पाँच परसेंट सौ का पाँच परसेंट पाँच रुपये कम हो गई, ठीक है। एक्सपेंडिचर दो परसेंट बढ़ गया, इसका दो परसेंट कितना हो जाएगा, आठ दूनी सोलह, चार दूनी आठ, वन पॉइंट सिक्स एट बढ़ गया। तो इसकी सेविंग कितनी कम हुई होगी, देखो अगर इसको इधर ले आएंगे तो ये भी माइनस में आ जाएगा, सेविंग इक्वल टू क्या आ जाएगी, माइनस की सिक्स पॉइंट सिक्स एट, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। इनकम की वैल्यू दी है अपन को पैंतालीस हज़ार, कितने गुना है, साढ़े चार सौ गुना, इसकी वैल्यू भी कितनी आ जाएगी, साढ़े चार सौ गुना आ जाएगी। साढ़े चार सौ में आता है नौ, नौ का मल्टीपल आंसर होना चाहिए, ये नहीं हो सकता, ये हो सकता है, ये नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, एक ही ऑप्शन है, ये आंसर हो जाएगा अपना, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। यूनिट डिजिट मैच करना हो तो यूनिट डिजिट मैच कर लो। देखो एक जीरो इससे आएगा और एक पाँच अट्ठे चालीस, एक जीरो आएगा, तो पॉइंट के बाद पॉइंट तो आएगा नहीं आंसर में। इसको करना हो तो देखो पैंतालीस अट्ठे, पैंतालीस दूनी नब्बे होता है, नब्बे दूनी एक सौ अस्सी और एक सौ अस्सी दूनी तीन सौ साठ, तीन सौ साठ मतलब छः यूनिट डिजिट आएगा। वैसे सभी ऑप्शन में छः यूनिट डिजिट दिया है, लेकिन अपना नौ के मल्टीपल्स हो गए ना, बाकी जिसको करना हो वो कैलकुलेट कर लेना इसको बैठ के, मैं तो नहीं कर रहा भाई, है ना। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौहत्तर है अपने सामने। देखो इसमें क्या बोला है, the monthly expenses of a person are sixty six is to two by three percent more than her monthly saving. Expenses और सेविंग का रेशो दिया है, तो इसको अपन क्या करेंगे, डेविएशन से कर लेंगे। इसका मतलब क्या है, दो बटे तीन मोर दिया है, two by three more than his saving, मतलब आ गई सेविंग तीन है तो तीन पर दो ज़्यादा पाँच एक्सपेंडिचर है, ठीक है। मंथली इनकम इंक्रीजेज बाय चवालीस परसेंट, मतलब ओवरऑल चेंज दिया है कितना, चवालीस परसेंट का, वो भी इंक्रीजेज। और मंथली एक्सप्रेस एक्सपेंसेस क्या हो रहा है, साठ परसेंट से बढ़ रहा है। मंथली एक्सपेंसेस कितने बढ़ रहे हैं, साठ परसेंट। सेविंग अपन से पूछिए तो निकाल लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। देखो साठ और चवालीस में डिफरेंस कितने का है, सोलह का, सोलह परसेंट एक्स्ट्रा है। तो देखो ये चवालीस तो आएगा ही आएगा, प्लस का चवालीस माइनस हो जाएगा, ये एक्स्ट्रा है तो इसको कम करना पड़ेगा बैलेंस करने के लिए। कितना एक्स्ट्रा है, सोलह इंटू पाँच अस्सी बटे तीन, अस्सी बटे तीन कितना हो जाएगा, देखो तीन दूनी छः बचेगा कितना बीस, तीन अठारह, छब्बीस सही दो बटे तीन, क्या आ गया ये छब्बीस सही दो बटे तीन परसेंट, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। चवालीस में से सत्ताईस माइनस करेंगे बचेगा कितना सत्ताईस, और दो बटे तीन माइनस करेंगे सत्ताईस सही एक बटे तीन परसेंट, क्या आ गया twenty seven is to one by three percent, twenty seven is to one by three percent. इसकी अगर फ्रैक्शन वैल्यू की बात करें तो कितनी हो जाएगी, देखो सत्ताईस सत्ताईस नहीं सत्रह आएगा ना, चवालीस माइनस छब्बीस सत्ताईस, चौदह में से सात जाएंगे सात बचेंगे, और इधर तीन में से दो एक सत्रह आएगा, कोई मिस्टेक कर दी थी ना। देखो सत्रह तीन इक्यावन और बावन बटे तीन सौ, अगर बावन बटे तीन सौ इसका मतलब क्या है, अगर सेविंग तीन सौ रुपये है तो बावन रुपये बढ़ गई, और क्वेश्चन में बोल रखा है बावन की वैल्यू दी है one zero four zero, one zero four zero कितने टाइम आप बोलो सर बीस गुना, तो सेविंग भी कितनी होगी बीस गुना, ठीक है। तीन सौ तीन सौ कर लो इसको, दो दो जीरो बढ़ा लो क्योंकि यहाँ पे तीन सौ हो रही थी, तो तीन सौ, लेकिन अपन से सेविंग नहीं पूछा, अपन से क्या पूछा आरंभिक व्यय, ये भी कितना होगा बीस गुना, पाँच दूनी दस, एक जीरो ये दो जीरो ये, टोटल तीन जीरो आ जाएंगे दस हज़ार, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ पचहत्तर। The monthly expenditure of a person is चालीस percent more than his monthly saving. Monthly expenditure एक पर्सन का कितना चालीस परसेंट ज़्यादा है उसकी सेविंग से। एक्सपेंडिचर और सेविंग का रेशो दे रखा है, क्या दे रखा है एक्सपेंडिचर और सेविंग का रेशो, तो इसमें भी डेविएशन लगा लेंगे। चालीस परसेंट का मतलब दो बटे पाँच मोर सेविंग, मतलब सेविंग अगर उसकी पाँच है तो एक्सपेंडिचर कितना है सात, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। फिर क्या बोल रखा है, his monthly income increases by चालीस परसेंट, ओवरऑल चेंज दे रखा है चालीस परसेंट का, ठीक है। फिर क्या बोल रखा है, monthly expenditure increases by sixty percent, monthly expenditure कितना बढ़ा साठ परसेंट, और ही सेव्स दो हज़ार सत्तर रुपये मोर इन अ मंथ, ये सेविंग में दिया है चेंज, तो अपन को ओवरऑल चेंज इतना निकालना है, निकाल लेंगे, कैसे निकालेंगे आप बोलो सर देखो ये बीस परसेंट एक्स्ट्रा हो रहा है, इसको चालीस परसेंट तो होना ही पड़ेगा, प्लस ये बीस परसेंट एक्स्ट्रा हो रहा है वो भी सात पे, सात दूनी चौदह, एक सौ चालीस एक्स्ट्रा हो रहा है, इसको कम होना पड़ेगा, डिवाइड बाय पाँच कर देंगे, पाँच से ये कट जाएगा कितनी बार में, या इसको ऐसे लिख लो सात इंटू बीस बटे पाँच, तो ये कट जाएगा पाँच चौके बीस, चार सत्ते अट्ठाईस, चालीस में से अट्ठाईस कम करेंगे कितना बचेगा बारह, तो सेविंग कितनी बढ़ गई उसकी बारह परसेंट बढ़ गई। क्वेश्चन में बोल रखा है सेविंग बढ़ गई कितनी two zero one zero, two zero seven zero, बारह परसेंट क्या सेविंग का बारह परसेंट आ गया अपने पास, ये बारह से काट लेंगे इसको, देखो बारह एकम बारह बचेगा आठ, बारह सत्ते चौरासी, देखो बारह एकम बारह बचेगा आठ, बारह सत्ते चौरासी बचेगा तीन, बचेगा तीन तो बारह दूनी चौबीस बचेगा छः, बारह पंजे साठ, एक सौ बहत्तर पॉइंट चार क्या आ गया एक परसेंट। तो सौ परसेंट कितना हो जाएगा, one seven two five zero. ये क्या आ गया सेविंग का सौ परसेंट, सत्रह हज़ार दो सौ पचास, ये उसकी सेविंग आ गई। आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है, कितने गुना है देख लो, देखो पाँच तिया पंद्रह बचेगा कितना दो, पाँच चौको बीस बचेगा दो, पचम पच्चीस zero, three four five zero times. अपन से क्या पूछा है एक्सपेंडिचर कितने गुना आ जाएगा थ्री फोर फाइव जीरो। देखो सात तिया इक्कीस, या ऐसे देखते हैं जीरो, सात पंजा पैंतीस, सात चौको अट्ठाईस और तीन इकतीस, सात तिया इक्कीस और तीन चौबीस, चौबीस हज़ार एक सौ पचास अपना क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन एक सौ छिहत्तर, Geeta saves eighteen point one eight percent of her income, her expenditure increases by, देखो अब यहाँ पे दिए हैं Percentage कठिन कठिन, तो इसको अपन डेविएशन से नहीं करेंगे, ये कर सकते हैं, इसको डेविएशन से नहीं करेंगे, इसको अपन क्या करेंगे बेसिक मेथड से ही करेंगे। जो बेसिक क्या है बेसिक फॉर्मूला, इनकम बराबर एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। गीता अठारह पॉइंट अठारह सेव करती है उसकी इनकम का, अठारह पॉइंट अठारह का मतलब दो बटे ग्यारह, मतलब उसकी इनकम अगर ग्यारह रुपये है तो दो रुपये बचत करती है, तो नौ रुपये क्या कर रही है खर्चा कर रही है नौ रुपये। ठीक है, if her expenditure increases by this, चौदह सही दो बटे सात परसेंट का मतलब कितना एक बटे सात, एक्सपेंडिचर सात का मल्टीपल बनाना पड़ेगा, इंटू सात इंटू सात प्लस दो इंटू सात। ठीक है, और इनकम इंक्रीजेज बाय बीस परसेंट, बीस परसेंट का मतलब एक बटे पाँच, इनकम को पाँच का मल्टीपल बनाना पड़ेगा। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है, इनको मल्टीप्लाई भले ही मत करो, ऐसे ही लिखे रहने तो जरूरत पड़ेगी तो फिर कर लेंगे। जैसे अब देखो क्या बोल रखा है, इनकम कितनी बढ़ गई बीस परसेंट बढ़ गई, मतलब एक बटे पाँच बढ़ गई, मतलब कितनी बढ़ गई सात इंटू ग्यारह बढ़ गई। और उसका एक्सपेंडिचर कितना बढ़ गया एक बटे सात बढ़ गया, एक बटे सात मतलब पाँच इंटू नौ बढ़ गया। अपन से क्या पूछा सेविंग इंक्रीज दिस, और सेविंग यहाँ से देखें इंक्रीज कितना हुआ है, ग्यारह सत्ते सतहत्तर, नौ पंजे पैंतालीस, सतहत्तर में से पैंतालीस अगर कम करेंगे तो कितना बचेगा दो तीन, बत्तीस रुपये बढ़ गया। और बत्तीस की वैल्यू दी है क्वेश्चन में नाइन सिक्स डबल जीरो, कितने गुना, तीन सौ गुना, तीन सौ गुना। Find her initial income, initial income ये है, इसमें तीन सौ का मल्टीप्लाई और कर लेंगे। देखो पाँच सात तीन ग्यारह सबका मल्टीपल होना चाहिए। सबसे पहले चेक करना तीन का सबसे आसान है या ग्यारह का सबसे आसान है। पाँच एक छः पाँच एक छः ग्यारह का मल्टीपल है, ठीक है। पाँच एक छः छः बारह तीन का मल्टीपल भी है, पाँच से भी कट रहा है, ये सबसे कट रहा है। और ऑप्शन चेक कर लो, आठ और एक नौ चार पाँच नौ, ये भी सब नौ से कट रहा है, ठीक है। आठ एक नौ चार पाँच नौ ग्यारह से भी कट रहा है, पाँच का मल्टीपल भी है, ये तो फंस रहा है। इसको चेक करो, चार एक पाँच पाँच दस सात तीन दस, ये भी ग्यारह का मल्टीपल है। नौ चार तेरह माइनस दो, ये भी ग्यारह का मल्टीपल है। चार पाँच नौ सात तीन दस और एक ग्यारह, तीन का मल्टीपल नहीं है। नौ चार दो छः, ये तीन का मल्टीपल भी है। देखो एक ऑप्शन तो अपन ने हटा दिया। अब क्या चेक करना है, सात का चेक कर लो सिर्फ। देखो सात से ये कट जाएगा, चार बचेगा, सात पर नौ सात छः बयालीस, तीन बचेगा, ये सात से कट रहा है। सात दूनी चौदह, ठीक है, सात एकम सात पंद्रह, ये सात से नहीं कटता, सात एकम सात दो बचेगा, सात तीन इक्कीस, सात दूनी चौदह, ये भी सात से कटता है। दो जीरो आनी चाहिए, दो जीरो भी आनी चाहिए, ठीक है। दो जीरो के बाद पाँच से कटना चाहिए, दो जीरो के बाद पाँच से ये नहीं कट रहा, ये भी आंसर नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, एक ही ऑप्शन बचे, ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। बाकी मल्टीप्लाई किसी को करना हो तो कर सकता, अरे कर क्या सकता है। देखो तीन इंटू सात इंटू ग्यारह, तीन इंटू सात इंटू ग्यारह, दो पाँच, ठीक है, ये अपना आंसर हो जाएगा। मल्टीप्लाई करें क्या, चलो कर लेते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। देखो पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच और दो जीरो इंटू ग्यारह, ग्यारह जीरो जीरो ग्यारह जीरो जीरो ग्यारह पंजे पचपन की पाँच, ग्यारह एकम ग्यारह, ये आ गया। मल्टीप्लाई करना भी आसान था, कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ सतहत्तर। Monthly income of a person was this, monthly expenditure was this, next year his income increases by तैंतीस परसेंट, एक्सपेंडिचर इंक्रीजेज बाय अठारह परसेंट। देखो भैया इसको करेंगे अपन डेविएशन से ही। क्या चाहिए अपन को, एक्सपेंडिचर और सेविंग का रेशियो चाहिए। दिया क्या क्या है अपन को, मंथली इनकम दी है और मंथली एक्सपेंडिचर दिया है। मंथली इनकम और एक्सपेंडिचर पहले तो इनको ही काटो, काटेंगे जब ही तो काम होगा। देखो जीरो से जीरो कट गई, पच्चीस से काट लो, पच्चीस दूनी पचास, और जीरो बीस बार में कट गया। पच्चीस से इसको काटेंगे, पच्चीस तिया पचहत्तर, पचहत्तर के बाद कितना बचेगा, एक दो, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पैंतीस आ गया। पाँच चौको बीस, पाँच सत्ते पैंतीस, क्या आ गया, चार रेशो सात आ गया। किसका, इनकम का। इनकम सात है तो चार रुपये वो खर्च कर रहा है, चार रुपये अगर खर्च कर रहा है तो बचा कितने रहा, तीन रुपये। ये एक्सपेंडिचर से सेविंग का रेशियो आ गया। अब क्या बोल रहा है, next year his income increased by thirty three percent, income बढ़ गई तैंतीस परसेंट। ठीक है, आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है, इनकम तैंतीस परसेंट बढ़ गई। His expenditure increase by eighteen percent, expenditure कितना बढ़ा, अठारह percent. Percentage increase in saving बताना, तो देखो बता दें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। देखो बढ़नी चाहिए थी तैंतीस परसेंट दोनों पे, ये भी तैंतीस बढ़ता है, ये भी तैंतीस बढ़ता है, लेकिन ये तैंतीस बढ़ा ही नहीं, ये अठारह बढ़ा है, कितना कम बढ़ा है। तो आप बोलोगे सर देखो दस तीन तेरह और दो पंद्रह कम बढ़ा है, तो इसको पंद्रह ज़्यादा बढ़ना पड़ेगा, लेकिन इंटू चार है तो इंटू चार भी करना पड़ेगा, और बटे तीन, तीन से ये कट जाएगा पाँच बार में, पाँच चौको बीस, तो तीस और बीस पचास और पाँच तिरपन, तीन तिरपन परसेंट आ गया। ठीक है, आसानी से हो गया। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 178 क्या बोल रहा है, the sum of salaries of A and B was this, A spend पंचानवे percent of his salary and B spend his salary, their savings are. देखो ये क्या बोल रहा है, sum of salary of A और बी, ए और बी की सैलरी का सम ये दिया है। ए 95% खर्च करता है और बी 80% खर्च करता है। ए और बी दो लोगों की बात हो रही है। ए की सैलरी कितनी है, ए की सैलरी नहीं, ए और बी की सैलरी का सम ही दिया है अपन को। ये ए क्या कर रहा है, पंचानवे परसेंट खर्च कर दे रहा है, तो बचा कितने रहा है, पाँच परसेंट बचा रहा है। बी क्या कर रहा है, अस्सी परसेंट खर्च कर दे रहा है, तो बचा कितने रहा है, दस परसेंट बचा रहा है। ठीक है, if their saving are same, saving same है, सेविंग सेम है तो अच्छी बात है, फिर तो क्वेश्चन खत्म ही हो गया। अगर ए पंचानवे परसेंट खर्च कर रहा है मतलब पाँच परसेंट बचा रहा है, और ए का पाँच परसेंट बराबर है किसके, बी के दस परसेंट के। क्यों? क्योंकि देखो बी दस परसेंट बचा रहा है, ए पाँच परसेंट बचा रहा है, और अपन से बोल रखा है देयर सेविंग आर सेम. ठीक है, बिल्कुल ठीक है, पाँच परसेंट से दस परसेंट दो बार में कट जाएगा। ए से बी का रेशो कितना आ गया, टू अपॉन वन आ गया।
ए से बी का रेशो आ गया टू अपन वन, दोनों का योग कितना आ रहा है तीन, तीन यूनिट की वैल्यू दे रखी है क्वेश्चन में अपन को तिरतालीस हज़ार। ये क्या आ गई, दोनों का इनकम का रेशो आ गया और इनकम का रेशो आ गया मतलब तीन यूनिट आ गया, तीन यूनिट की वैल्यू दे रखी तिरतालीस हज़ार, कितने गुना है तीन एकम तीन, तीन चौको बारह, या तीन की वैल्यू तिरतालीस लिखी रहे। तो अपन से पूछा if they are saving are same what is salaries of A, A की सैलरी बतानी मतलब दो यूनिट की वैल्यू बतानी है। अच्छा ये मिस्टेक कर दी ना अपन, वही मैं कहूँ कट क्यों नहीं रहा, अस्सी परसेंट बचा रहा है तो अस्सी परसेंट अगर खर्च कर रहा है तो बीस परसेंट बचा रहा होगा, तो यहाँ बीस आता, बीस आता तो ये हो जाता चार, और ये अगर चार हो जाता तो ये चार होता तो ये होता पाँच, और पाँच से ये कट जाता, पाँच से कटता पाँच अट्ठे चालीस, पाँच छः तीस, जीरो जीरो, ठीक है। एक की वैल्यू आ गई छियासी हज़ार। अपन से पूछा ए का वेतन, ए का वेतन मतलब चार यूनिट, तो eight six zero zero multiply by चार, ठीक है, दो जीरो आएंगे, चार छः चौबीस आएगा यूनिट डिजिट, ये ऑप्शन अपना करेक्ट आंसर हो गया। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। चार आठ है बत्तीस और दो चौंतीस। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ उन्यासी। Ramesh saves twenty eight percent of his salary while Naresh saves thirty two percent. If both get same salary and Naresh was saves this, what was the expenditure of Ramesh. देखो भैया क्या बोल रहा है, रमेश अपने वेतन का अट्ठाईस परसेंट बचाता है जबकि नरेश बत्तीस परसेंट बचाता है। यदि दोनों को समान वेतन मिलता है, मतलब यहाँ पे क्या बोल दिया, इनकम सेम है, और नरेश सत्रह सौ छत्तीस रुपये बचाता है, तो रमेश का व्यय बताना है अपन को। नरेश कितना बचाता है सत्रह सौ अड़तीस, और नरेश बचा कितना रहा है, नरेश का बत्तीस परसेंट क्या दिया है अपन को सत्रह सौ छत्तीस रुपये, ठीक है। आप बोलोगे सब बिल्कुल ठीक है। बत्तीस से इसको काटेंगे कितनी बार में कटेगा, देखो तीन पाँच पंद्रह, दो पंजे दस, तीन पाँच पंद्रह और दो पंजे दस, तो ये कितना हो जाएगा एक सौ साठ, बत्तीस पंजे एक सौ साठ, बचेगा कितना तेरह, दो तीन छः, तीन तिरका नौ, दो आठ सोलह, या एक काम करो ऐसे काट लो, अपन क्या चाहिए अट्ठाईस परसेंट चाहिए ना, तो आठ से काट लेते हैं, चार परसेंट बच जाएगा। आठ से इसको काटो, आठ दूनी सोलह बचेगा एक, आठ एक आठ बचेगा पाँच, आठ सात छप्पन। चार परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई नरेश की, चार परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई दो सौ सत्रह। ठीक है, अब अपन से बोल रखा है कि दोनों की सैलरी क्या है सेम है, तो नरेश और रमेश, नरेश की जगह रमेश लिख लो, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं। रमेश का चार परसेंट भी क्या होगा, यही होगा। रमेश की बचत खर्च बचाता कितने, अट्ठाईस परसेंट, तो रमेश का अट्ठाईस परसेंट क्या आ जाएगा, या अट्ठाईस परसेंट नहीं बचाता अट्ठाईस परसेंट है, अपन से पूछा खर्च, अगर अट्ठाईस परसेंट बचा रहा है तो खर्च कितने कर रहा है, अगर कोई व्यक्ति अट्ठाईस परसेंट बचा रहा है तो खर्च कितने कर रहा है, आप बोलोगे सर सत्तर और दो बहत्तर परसेंट, क्या होता है अठारह चौको बहत्तर, मतलब इसमें अठारह से मल्टीप्लाई कर दो ये बहत्तर आ जाएगा, इसमें अठारह से मल्टीप्लाई कर दो आठ सात छप्पन, छः यूनिट डिजिट आना चाहिए, हर ऑप्शन में यूनिट डिजिट छः दिया है, नौ आता है इसमें, नौ का मल्टीपल आंसर होना चाहिए, ये आंसर है। छः तीन नौ सात चार ग्यारह, ये आंसर नहीं हो सकता, चार छः दस ये आंसर नहीं हो सकता, तीन छः नौ सात तीन दस ये आंसर नहीं हो सकता, एक ही ऑप्शन है जो आंसर होगा। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। हाँ कि मल्टीप्लाई करके देख लेना, दो सौ सत्रह इंटू अठारह आंसर आ जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ अस्सी। क्वेश्चन नंबर एक सौ अस्सी क्या बोल रहा है, A's income is sixty percent of B's income and A's expenditure is seventy percent of B's expenditure. A's income is seventy five percent of B's expenditure, then find the ratio of the saving A और बी। देखो ये क्वेश्चन करते हैं, ए की इनकम क्या है साठ परसेंट ऑफ बी की इनकम, मतलब ए और बी की इनकम का रेशियो आ गया। यहाँ लिख लेते हैं अपन क्या, ए, यहाँ लिख लेते हैं बी, इनकी इनकम का रेशियो आ गया। ए की इनकम क्या है साठ परसेंट है बी की इनकम का, साठ परसेंट का मतलब तीन बटे पाँच, बी की इनकम अगर पाँच है तो ए की इनकम कितनी है तीन है, ये इनकी इनकम का रेशियो आ गया। फिर क्या बोल रखा है, A's expenditure seventy percent of B's expenditure, इनके एक्सपेंडिचर का रेशियो भी आ जाएगा। ए का एक्सपेंडिचर सेवेंटी परसेंट मतलब सात बटे दस है बी के एक्सपेंडिचर का, अगर बी का एक्सपेंडिचर दस है तो ए का एक्सपेंडिचर कितना है सात है। तीसरी लाइन और सबसे इंपॉर्टेंट लाइन इस क्वेश्चन की क्या है ये, इसको अगर आपने सॉल्व कर लिया तो आपका काम हो गया। क्या बोल रखा है, A's income is seventy five percent of B's expenditure. A की इनकम क्या है, ए की इनकम सेवेंटी फाइव परसेंट का मतलब तीन बटे चार और बीस एक्सपेंडिचर मतलब ए की इनकम और बी के एक्सपेंडिचर का रेशो दे रखा है अपन को कितना, तीन रेशो चार। ए की इनकम को तीन का मल्टीपल बनाना पड़ेगा, है मल्टीपल। बी के एक्सपेंडिचर को चार का मल्टीपल बनाना पड़ेगा, तो एक काम करो यहाँ दो से और मल्टीप्लाई कर दो, दो से और मल्टीप्लाई करोगे कितना आ जाएगा, सात दूनी चौदह और दस दूनी बीस। अब रेशो होना चाहिए तीन रेशो चार, ये तो तीन है, ये चार से कितना गुना है, पाँच गुना है, तो इसको भी तीन से पाँच गुना करना पड़ेगा, मतलब यहाँ पर करना पड़ेगा पाँच से मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा पाँच तीन पंद्रह, ये हो जाएगा पच्चीस। अब देखो आप पंद्रह और बीस का रेशो क्या तीन रेशो चार आ रहा है, पाँच से कट जाएगा पाँच तीन पंद्रह, पाँच चौको बीस, ठीक है। अब इनके बीच में रिलेशन बन गया, अपन इनकम माइनस एक्सपेंडिचर करके सेविंग निकाल सकते हैं, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। ये स्टेप किस किस को समझ में नहीं आई, बहुत से लोगों को समझ में नहीं आई होगी, एक बार और समझाने की कोशिश करता हूँ। देखो लाइन क्या बोल रही, ए की इनकम जो है पिछहत्तर परसेंट है किससे, बी के एक्सपेंडिचर से, मतलब ए की इनकम और बी के एक्सपेंडिचर का रेशियो है तीन रेशियो चार, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अपना पहले क्या था, अपना था साठ परसेंट, मतलब ये पाँच है तो ये तीन है और ये दस तो ये सात, ये था अपना, ठीक है। आप बोलोगे सर बिल्कुल ठीक है। अब देखो ए की इनकम को पहले बनाओ तीन का मल्टीपल और बी की एक्सपेंडिचर को बनाओ चार का मल्टीपल। ए की इनकम तीन का मल्टीपल है, बिल्कुल है। बी का एक्सपेंडिचर को चार का मल्टीपल बनाना पड़ेगा क्योंकि यहाँ चार का मल्टीपल है। चार का मल्टीपल बनाने के लिए इसको एक दो और देना पड़ेगा, मतलब दो से मल्टीप्लाई कर दो, सात दूनी चौदह हो जाएगा, दस दूनी बीस हो जाएगा। अब देखो ए की इनकम तीन का मल्टीपल बन गया, बी का एक्सपेंडिचर चार का मल्टीपल बन गया। यहाँ तीन रेशो चार आ रहा है, यहाँ भी तीन रेशो चार आना चाहिए। तीन रेशो चार में देखो इस चार की वैल्यू कितनी दी है बीस, तो इसकी वैल्यू भी बीस हो जाएगी, मतलब कितने गुना है, पाँच गुना है, तो इसको भी पाँच गुना कर दो, क्या जाएगा तीन पाँच पंद्रह। बी का एक्सपेंडिचर अपने निकाला बीस है, ठीक है। आप बोलो हाँ सर बी का एक्सपेंडिचर बीस है, तो बीस चार की वैल्यू अगर बीस है, कितने गुना है पाँच गुना, तो तीन की वैल्यू कितनी हो जाएगी पाँच गुना पंद्रह, मतलब इसमें पाँच से गुना करना पड़ेगा, तो ये क्या हो जाएगा पाँच तिया पंद्रह और पचम पच्चीस, ठीक है। अब अब क्या क्वेश्चन खत्म हो गया, इनकम माइनस एक्सपेंडिचर बराबर सेविंग आ जाएगा, और सेविंग का रेशियो पूछा अपन से, पंद्रह माइनस चौदह एक, पच्चीस माइनस बीस पाँच, वन रेशियो फाइव अपना करेक्ट आंसर आ गया, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। और क्वेश्चन करते हैं इसी टाइप के। क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्यासी है अपने सामने। देखो आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन, इसको करते हैं, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, आराम से करेंगे, है ना। क्या बोल रहा है, ए की income fifty seven is to one by seven percent है बी की इनकम को। Fifty seven is to one by seven का मतलब चार बटे सात, ठीक है। तो यहाँ से इनकम का रेशो आ जाएगा किसका, ए और बी का।
इनकम का रेशो आ जाएगा, बी की इनकम अगर सात है तो ए की इनकम कितनी है, चार है, चार रेशो सात। ठीक है, आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है। फिर क्या बोल रखा है, ए की इनकम 525 परसेंट मोर है किससे, बी की सेविंग से। तो देखो ए की इनकम बी की सेविंग, ए की इनकम बी की सेविंग की बात कर रहे हैं, ए की इनकम 525 परसेंट मोर है, 525 परसेंट का मतलब कितना हो जाएगा, 525 बटे सौ, पच्चीस पंजे देखो पच्चीस दूनी पचास, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौको सौ, मतलब इक्कीस बटे चार, इक्कीस बटे चार ज़्यादा है, मतलब बी की सेविंग अगर चार है तो चार से इक्कीस ज़्यादा, पच्चीस ए की इनकम है। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, एक रेशो ये आ गया। आगे क्या बोल रखा है, ए सेविंग इज सिक्सटी सिक्स, सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सिक्स, मतलब सोलह सही दो बटे तीन, मतलब एक बटे छः और बीस एक्सपेंडिचर, बी का एक्सपेंडिचर और ए की सेविंग, ए की सेविंग बी का एक्सपेंडिचर किस रेशो में, वन बाय सिक्स, बी की एक्सपेंडिचर छः है, ए की सेविंग एक है। ठीक है, आप बोलो सब बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अपन को क्या निकालना है, सेविंग के बीच का अंतर दिया है, मतलब सेविंग निकालनी है, सेविंग का रेशो निकालना है, तो निकालते हैं। पहला रेशो क्या है अपने पास, इनकम का रेशो है, यहाँ दिया है इनकम पच्चीस का मल्टीपल, यहाँ इनकम चार का मल्टीपल है, तो इसको पच्चीस का मल्टीपल बना लेते हैं। पच्चीस चौको सौ हो जाएगा और पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। फिर अब देखो इनकम की वैल्यू सौ दे रखी है, मतलब कितने गुना है, चार गुना है, तो इसको भी चार गुना कर देंगे, कितना हो जाएगा, चार की वैल्यू सोलह, मतलब बी की सेविंग आ गई, बी की सेविंग आ गई, सेविंग लिख लेते हैं, सेविंग आ गई, बी की कितनी हो जाएगी सेविंग सोलह, और बी की सेविंग अगर सोलह आ गई तो बी का एक्सपेंडिचर भी निकाल सकते हैं अपन, इनकम माइनस सेविंग करेंगे एक्सपेंडिचर आ जाएगा, मतलब एक सौ पचहत्तर में से सोलह घटा दूँ, नौ छः पंद्रह और सात छः में से एक जाएगा पाँच, वन फिफ्टी नाइन, ये क्या आ गया, ये बी की एक्सपेंडिचर आ गया, ये क्या आ गया एक्सपेंडिचर। ठीक है, एक्सपेंडिचर का रेशो अपने पास ये रहा, क्या दे रखा है रेशो वन रेशो सिक्स, छः की वैल्यू कितनी है फिफ्टीन पॉइंट नाइन, कितने गुना है तो आप बोलो सर देखो छः दूनी बारह बचेगा तीन, छः चिंग छत्तीस बचेगा तीन, छः पंजे तीस, छब्बीस पॉइंट पाँच गुना, एक की वैल्यू क्या आ जाएगी छब्बीस पॉइंट पाँच, मतलब क्या आ गया अपने पास एक ही सेविंग आ गई छब्बीस पॉइंट पाँच, ये इन दोनों का रेशो आ गया और दोनों का अंतर दिया अपन को तीन सौ पंद्रह, अंतर कितना है यहाँ देखो अंतर कितना आ रहा है, आप बोलो सर देखो छब्बीस में से सोलह घटाएंगे बचेगा दस पॉइंट पाँच, तो ये हो जाएगा कितना टेन पॉइंट पाँच। टेन पॉइंट फाइव की वैल्यू दे रखी तीन सौ पंद्रह, कितने गुना है, साफ साफ दिख रहा है तीस गुना है, दिख रहा है साफ साफ तीस गुना है। अगर तीस गुना है, अपन से पूछा क्या है, ए और बी का औसत आय, ए और बी की औसत आय कितनी हो जाएगी, एक सौ पचहत्तर और सौ, दो सौ पचहत्तर बटे दो इंटू तीस, तीस से ये कट जाएगा पंद्रह बार में, पंद्रह पॉइंट पचहत्तर, पाँच यूनिट डिजिट आना चाहिए, एक ही ऑप्शन में पॉइंट आएगा नहीं, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। चलिए तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, बाकी कल, बाय।